भारत के पूरी पॉपुलेशन में पंजाब की हिस्ट्री और सिख अबायर को लेकर बहुत जाले क्यूरियोसिटी है इतिहास गवा है कि जब भी कमजोरों पर वार हुआ है तो सिख हमेशा कमजोरों के साथ खड़े हैं हमेशा हर भारते ने नोटिस किया होगा औरंग जेब को किस नजर्य से देखा जाता था तब पंजाब में स्पेशली गुरू अर्गोबिंद के उपर प्रेशर के जो गुरू गुरू गरंट साहब है उसमें कुछ तबदीलियां की जाए गुरू हर्राय ने एक बात कही कि ब पहले इस जोत की जरूरत क्यूं थी दुनिया को इंसानियत को हमारे दस गुरू थे जी दस फिजिकल फॉर्म्स में हर सिक को विश्वास है और बिलीव है कि जो जोत उनमें थी वो एक ही थी इसे बहुत कम पॉड़कास होते हैं जहां मैं बस चुप रेकर स्टॉरी सुनता कि गुरू साब ने वहाँ पे उचारा हाल मुरी दान्दा कैना मितर प्यारे नू हाल मुरी दान्दा कैना आज के पॉड़कास में हम सिखी की कहानी कंटिन्यू करेंगे सरपरीच सिंग के साथ मेरी कोशिश हमेशा ये रहती है कि अगर एक टू-पार्ट एपिसोड हम रिकॉर्ड कर रहे है तो वो बैक टो-बैक रिलीज हो जाए पर टाइम कंस्टेंट की वज़े से इस के बार में था इस एपिसोड में उसी कहानी को हम कंटिन्यू करेंगे और फोकस करेंगे गुरु गोबन सिंग जी पर उनके माइंड सेट पर हमारे सिख कल्चर के वारियर माइंड सेट पर दिल से एपिसोड बनाया है आई होप आप एंजॉए करें इस स्पेशल टी रस के एपिसोड को तिसे सर्परीट सेंह ओं टी रस सर्परीट सेंह जी का स्वागत है फिर से टी रस में कैसे हो सो शुक्रिया आप बहुत ज्यादा वाइरल गया मुझे याद है मैं सानी देवल के यहां गया था उनके साथ शूट करने और उन्होंने भी वहला एपिसोड एंड टो एंड देखा था तो बहुत बड़ा इंपक्ट रहा है मेरा मानना यह है कि जो इंशिंट नॉलेज होती है जो विद्या होती है वो विद्या खुद इंसानों को चूज करते है कि आपके थू अ मेरी फोर्वर्डिंग होगी कि आप एक मीडियम हो टू टू ट्रांसफर इंशिंट नॉलेज आपके निजरे से पिछले अपसोड के इंपक्ट कैसा रहा बहुत अच्छा मैं आपको पताता हूं कि मैं रिकोर्डिंग के बाद मेरा बुक्टोर चल रहा था तो मैं कई शहरों में गया और कोई ऐसा शहर नहीं था जहां पर कोई न कोई मेरे पास आके किसी ने कहा ना हो हमने पॉड़कास देखा हमें बहुत अच्छा लगा यूएस में भी बुजर्ग यंग लोग तो आपके प्रोग्रेम की रीच बहुत है और मुझे ये बहुत ही अच् पसंद आया और और ओफन ताइम्स ये बात सुने में आती थी कि बाकी की कहानी भी बताओ बिकाज बिकास प्रोग्रेम को जाना था तो रीच पिछले एपिसोड गा छोट असा रीकाप दे सकतो ओडियूंस को कि क्या बात हुई ती सरूर पिछले एपिसोड में हमने सिक ग बात की थी गुरुनानक साब के साथ उनके बच्पन से शुरू की बात जब उन्हें पहले महसूस हुआ कि समाज में कई ऐसी चीजें हैं जिनमें तबदीली आनी चाहिए और यहां पे मैं थोड़ी सी बात सपष्ट कर देना चाहता हूं क्योंकि मैंने आपके वीवर्स के थो ज़रूरी नहीं है कि उस समय की हालत आज की हालत हो यह पहली बात है दूसरी बात देखिए गुरुनानक साहब ने कभी भी किसी मजब के बारे में कोई नेगेटिव बात नहीं कही सारी यार आपका podcast का flow तोड़ दिया पर मैं बस यह कहना चाहता हूं firstly thank you for supporting us throughout the years secondly हमने एक नया initiative start किया है जिसका नाव है बियर बात की upskilling journey में हम अपना थोड़ा सा योगदान दे दे हम लेकर आएं आपके लिए commercial editing का course क्योंकि यह है बहुत सारे upskilling courses आ रहे हैं तो at least check out ब follow our Instagram page but for now enjoy this episode of TRS धर्म निर्पेच्ष्टा सिक्षी का एक बहुत मूल सिधानत है और इसमें सभी मख़बों के लिए खूब respect है एक specific बात मैं और करना चाहता हूं मैंने जात भेद के बारे में काफी बात की थी क्योंकि जात भेद गुर्णानक साहब के लिए बहुत बड़ी बात थी और उ ही होना चाहिए लेकिन ये अफसोस की बात है कि गुर्णानक साहब ने इस पश्टी से ये बात कहीं 500 साल पहले अभी भी सिख पंथ में जात भेद हमारे साथ चल रहा है और ये बात मुझे बहुत तकलीफ देती है सो जब जात भेद का मैं खंडन कर रहा था ये कोई हिंद आ जाता है जी मैं ये भी मानता हूँ कि हर रिलिजिन की शुरुआत अच्छा ही से होती है पर ये नेचर ऑफ टाइम ही है कि कुछ नो कुछ चेंजिस आ जाता है टाइम के साथ ये भी बात है दूसरी बात ये है कि गुर्णानक साहब ने जात फेद की बात की 500 साल पहले ल है एक बहुत कॉंशिस एफर्ट करने की ज़रूरत पड़ती है सिख धर्म में कैसा जात बेद है है सिख धर्म में भी ऐसा के जिस तरह मैरेज़स के टाइम पर कई बार क्योंकि आज मैं आपको बताऊंगा गुरु गोबिन सिंग की कहानी जब बताऊंगा तो आप देखें कि सिखों के नाम सिंग क्यों होते हैं लेकिन आज के टाइम आपको बहुत सारे सिख नजर आते हैं जिनके सर नेम्स होते हैं कई के सर नेम्स उनके गाओं के साथ मेल खाते हैं कई उनके गोत्र होते हैं जिनसे उनकी जो पुरानी जात की अफिलियेशन है वो जबके को स्टार्ट करता है पिछली वार कहानी हमने कहां रुकाई थी हमने कहानी रुकाई थी गुरू हर्गोबिन के साथ उनके बारे में थोड़ी बहुत बात की थी हमने so recap के तोर पे वेरी ब्रीफली गुरु हर्गोबिन साब बहुत छोटी उमर में उनको गुरु करार किया गया जब उनके पिता जी हमारे पांचवे गुरु गुरु अर्जन साब को लहौर में तसीहे दे के टॉर्चर करके मार दिया गया था तो उन्होंने जाते जाते गुरु हर्गोबिन को ये संदेश भेजा था कि अब जुल्म इस हर्द तक बढ़ गया है कि अब इसका सीधा मुकाबला करने का समय आ गया है तो गुरु हर्गोबिन साब ने उस संदेश को सुना सबसे पहले जब उन्होंने गुर्गदी संभाली तो उन्होंने दो तलवारे पहनी जिन्हें हम कहते हैं मीरी और पीरी की तलवारे एक तलवार उनकी spiritual authority रेप्रेसेंट करती है दूसरी उनकी temporal या worldly authority रेप्रेसेंट करती है उन्होंने फौज रखनी शुरू की उन्होंने सिखों को कहा कि जब मेरे पास कोई आता है तो चड़ावे में शष्टर लेके आओ खोड़े लेके आओ उन्होंने एक अच्छी फौज काइम की उन्होंने स्री हर्मंदर साब के सामने जिस अमारत को हम आज अकाल तखत कहते है उसकी स्थापना की और उनके टाइम के बवाँ पे उनका दिवान लगता था और उनके टाइम के बाद ये जो अकाल तखत की अमारत है ये सिख धरम के टेंपरल या वर्ली पावर की एक निशानी है तो ये सब बाते गुरू हर्गबिन के साथ शुरू हुई हमने थोड़ी मुकलस खान गुरू साब के हाथों से मारा गया था उसके बाद और भी मुगल दर्बार और गुरू साब के बीच में जो टेंशन पैदा होगी थी वो चलती रही गुरू साब का एक बहुत प्यारा बच्चों जैसा था एक योधा जिसका जिसका नाम था पैंदे खान सो गुरू साब ने उसको बहुत छोटी उमर से अपनी शरण में ले लिया उसको बहुत तयार किया और वो जा के उनका सबसे वन अफिस फिर्सेस वारियर्स पैंदे खान बना कई लड़ाईयों में पैंदे खान ने उनका साथ दिया एक ऐसा समा आया जब पैंदे खान को बहुत अहंकार हो गया सर एक मिनट लड़ाई किसके साथ चल रही थी लड़ाई मुगलों के साथ चल रही थी और कौन से मुगल बाच शाजहान ओके किस वज़े से लड़ाई हो रही थी शाजहान लहुर आया हुआ था और गुरू साब अमरितसर में थे बीच में जंगल जहां पर अक्सर लोग शिकार खेलने जाते थे तो शाजहान भी शिकार खेलने आया लहुर की साइट से गुरू साब भी जंगल में गए तो शाजहान का एक बहुत कीमती सफेद बाज था जो सिखों के पास आ गया और उन्होंने कबजा कर लिया और जब शाजहान ने कोश तो सिखों ने मना कर दिया तो जब जो मुगल अफसर आये थे उन्होंने कोई गलत बाते कहीं तो गुरू साब ने उनको इस हद तक कहा कि ना तो हमारा ना तो तुम्हारा बाज हमने लोटाना है तुम्हारा ताज भी हम ले लेंगे उसके बाद फिर शाजहान ने फौज इस खान की कमांड में जिसको हरा दिया गुरू हर्गुबिन साब ने तो ऐसी है चोटी हमोटी है लड़ाईया चलती रही तो जब पैंदे खान का एक टाइम आया जब वो हंकारी हो गया कहानी बहुत लंबी है मैं शौर्ट वर्जिन सुनाता हूं क्योंकि बहुत कुछ है बात करने के लिए हमरे पास तो पैंदे खान बागी हो गया और गुरू साब एनकी बचों जैसा था कि तुम यहांसे चले जाओ पेंदे खान ने जाके काले खान को बुलाया जो कि मुखलस खान का छोटा भाई था और वो भी पिशावर का सूबेदार होता था उस ताइम पे और ये मेसेज भेजा कि देखो गुरु हर्गोबिन की जो ताकत थी न वो तो मैं था अब तो मैंने साथ छोड़ दिया है आप एक बार हार बैठे हो अब हब हमला करो अब मैं आपके साथ हूँगा और मैं आपको दावे से कह सकता हूँ गुरु हर्गोबिन साभ आपका सामना नहीं कर सकेंगे एक और गदार पैदा हुआ था गुरु साभ के अपने खांदान में उनका सबसे बड़ा पोता धीरमल धीरमल गुरु साभ के बेटे गुर्दित्ता का बेटा था और आपको याद होगा कि हमने पांचवे गुरु साभ के बारे में ऐसे ही थे धीरमल को लगता था कि मैं सबसे बड़ा पोता हूँ तो गुरु मुझे ही बनना चाहिए गुरु साभ का टाइम आ रहा था वो सोच रहे थे सकसेशन के बारे में लेकिन उनको मसूस हो रहा था कि धीरमल ठीक सकसेशर नहीं होगा तो धीरमल ने अपने आपको इस्टैबलिश किया था करतारपुर में जहां गुरु साभ पहले होते थे और तब गुरु साभ चले गए थे कीरतपुर जो के अननपुर साभ के पास में है पंजाब में तो जब ये सब चल रहा था तब तक शाजहान के साथ मामला थोड़ा सा थंडा हो गया था और धीरमल को फिकर था कि अगर मुगलों के साथ और लड़ाई हो गई तो हो सकता है कि वो हम पूरी तरह खत्म कर दे मैं गुरु कैसे बनूँगा तो धीरमल ने पेंदे खान को चिठी लिखी और कहा कि आप करो हमला आप हमला करो और फिर जब आप जीत जाओगे फिर गदी मेरे को सूँख देना ये दगाबाजी गुरु साब के अपने खानदान में हुई तो फिर मुगल फाज आगी काले खान उनका सुबेदार काले खान के कमैंड के अंदर बहुत भारी युद हुआ और फिर से मुगल फाज को गुरु साब ने हरा दिया और एक बहुत एक कहानी है उस टाइम की जो के सिख गुरु साहिबान का जो कारेक्टर था उनका स्वभाव था उस पे थोड़ी सी रोशनी डालती है लड़ाई के एंड में गुरु साब और पेंदे खान का वन टू वन मकाबला हुआ बहुत जबरदस तर गुरु साब बहुत बड़े योदा थे बहुत लंबा कत था उनका हाथ बहुत लंबे थे पेंदे खान तो था ही एक बहुत बड़ा योदा सो उनके बीच में वन टू वन कामबैट हुआ पहले घोडों पे फिर जमीन पे और फाइनली गुरू साब ने पेंदे खान को बहुत गहरा जखमी कर दिया तो कहते है का गुरू साब पेंदे खान के पास गए और उन्होंने पेंदे खान का सर अपनी गोद में ले लिया और पेंदे खान को बोले पेंदे खान तेरे जाने का समा आ गया तो कल्मा पढ़ ले मुसल्मान थक तो कल्मा पढ़ ले तो पेंदे खान उनकी तरफ देखके कहता है गुरू साब आपकी किरपान ही मेरा कलमा है और गुरू साब के आँखों में से आसू आ गया पेंदे खान पे गिरे और पेंदे खान चला गया तो ये जो फर्गिवनेस की बात है ना ये सिख धर्म में बहुत फंडमेंटल एक सिधान्त है और बार बार जब हम गुरू साइबान के जीवन को देखते हैं तो ये बार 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 देखते हैं कि ऐसा देखे कितना अंग्रेटफुल था पेंदे खान सारी उमर उन्होंने पा गुना उसी वक्त माफ हो गए तो समा आया गुरू साब को एसास था कि उनका दुनिया से जाने का टाइम हो गया है सक्सेशन का मसला था धीरमल तो एक दम तियार बैठा था लेकिन गुरू साब को तब तक पूरा यकीन हो गया था कि ये इस लाइक नहीं है तो उन्होंने धीरमल को बुलाया अपने पास तो धीरमल आया बहुत हंकार के साथ एक शाही तंबू उसने लगा दिया उसमें एक थ्रोन भी बनवा दिया वहां पे बैठा हुआ है लेकिन उसको एसास नहीं था कि गुरूगदी उसको नहीं मिलने वाली है गुरूगदी उसके चोटे भ पी गई और धीरमल फिर वापस करतारपुट चला गया जहां पे उसकी गद्दी थी एक ही हाथ से लिखी हुई गुरूगदी की कौपी थी उस टाइम पे वो भी धीरमल के कबजे में थी तो धीरमल जाके करतारपुट में सैटल हो गया फिर टाइम आया गुरू हर राय का गुरू हर राय बहुत शांत सभात थे लेकिन उनको भी गुरु साब ने ये हुकम दिया था कि आपने भी फौज अपने पास हमेशा रखनी है गुरु साब शिकार पर भी जाते थे लेकिन गुरु साब को जानवरों से नेचर से बहुत प्यार था उन्होंने बहुत का टाइम था वो जगा जगा जाते थे अपनी सिक्संगतों को मिलते थे अब आपको ध्यान है कि अब तक मुगल हकूमत के साथ रिलेशनशिप बहुत खराब हो चुका था जहांगीर ने गुरू साब को मरवाया शाह जहां के साथ लड़या लड़ी गई शाह जहां के चार ब सूफी अंदास था उसका मिया मीर और सूफियों से वो तालीम लेता था इनलाइटन सोल था दारशिको दारशिको बिमार हो गया और कोई भी हकीम इलाज ना कर पाया तो शाह जहां को किसी ने बताया कि कीरत पूर जहां पे गुरू हर राये हैं भी वहां से दवा मिल सकती ह तो उन्होंने फिर अपना नुमाइदा भेजा और गुरू साब ने हाला के हालात इतने खराब हो गए थे बिना किसी हेजिटेशन के दवा भेज दी और दारशिको ठीक हो गया गुरू साब का टाइम चलता रहा औरंग जेब के पास अक्सर खबर जाती थी कि सिख पंथ बढ़ रहा है औरंग जेब को किस नजरिये से देखा जाता था तब पंजाब में अस्पेशली सिख परस्पेक्टिव है उसमें तो हमेशा औरंग जेब को बहुत अत्याचारी दिखाया जाता है और देखिए अपने पिता को जेल में डाल देना अपने भाईयों को मार देना अप उसको आप ऐसे भी जस्टिफाई कर सकते हो कि टर्की की सल्तनत से ये बात चली आ रही है कि जो बेटों में से जब से ताकतवर होगा अपने भाईयों को मार के वो राजा बनेगा लेकिन उससे ये बात एक्स्क्यूज नहीं होती है सो अरंगजेब के जो एक्शन्स हैं वो साफ हैं और इसकी वज़ा से सिख थरम में और सिख हिस्ट्री के कॉंटेक्स में उसको एक बहुत बड़ा टाइरंट जाबर हाकम माना जाता है सो अभी चार बेटे थे शाजहान के तो जो शाजहान का सबसे फेवरिट बेटा था वो था दाराशको और वो ही इस लाइक का था कि वो बादशा बने इस लाइक था कि बादशा बने और शायद दाराशको बादशा बन जाता तो मुगल डाइनस्टी का जो भविश्च था वो बहुत अलग होता लेकिन इन में से सबसे अग्रेसिव औरंगजेब था चार भाई थे एक तो मुराद बख्ष था जो गुजराद साइड का अड्मिनिस्ट्रेटर था औरंगजेब डेकन का अड्मिनिस्ट्रेटर था दाराशिको अपने पिता के पास रहता था तो तीनो भाईयों ने दाराशिको को छोड़ के बगावत कर दी अपने पिता के खिलाफ और ऐलान कर दिया कि हम अपने अपने जो हमारे सूबें उनके हम राजा बन गए हैं तो फौज भेजी गई जो बंगाल का सूबेदार था भाई उसको फौज ने फते कर दिया लेकिन औरंगजेब ने क्या किया कि मुराद बेक के साथ उसने समझ नहाँटा कर लिया कि हम मिल के राज करेंगे और हम दाराशिको को इलिमिनेट करते हैं तो दोनों ने फिर दाराशिको के उपर अटैक कर दिया शाजहान को इंप्रिजन कर दिया दाराशिको को जब पता लगा तो दाराशिको वहां से भाग निकले और वो चले गए पंजाब की तरफ क्योंकि उनको अमीद थी कि वहाँ पर मुझे कुछ सपोर्ट मिल सकती है और वो जाके गुरू हर राए को मिले तो गुरू हर राए ने उनको समझाया दाराशिकों ने बहुत निराशा उनके साथ ट्रकट की कि देखो मेरा भाई ये सब कुछ कर रहा है तो गुरू साब ने उसको समझाया कि जब ऐसा वक्त आता है तो तब मुकाबला करना भी जरूरी होता है तो दाराशिकों ने फैसला किया कि मुकाबला करेगा लेकिन नाकामयाब रहा और अंगजेब ने दाराशिको को अरेस्ट कर लिया और फिर फत्वा कई क्लरिक से पास करवा के दाराशिको को मरवा दिया अपने दूसरे भाई मुराद को भी मार दिया और वो अगला मुगल बाच्शा बन गया गुर्गंदी पे गुरू हर राई थे और अंगजेब के दिमाग में था कि इन्होंने दाराशिको का इलाज भी करवाया था इन्होंने दाराशिको को पना भी दी थी जब भाग रहा था बात भी कर रहा था तो उसने कहा कि गुरू हर राई को मेरे दर्वार में पेश किया ज बिन साब को भी इतने साल जहांगीर ने गौालियर खिले में बंद किया तो उन्होंने अपने सारे जो उनके एडवाइजर्स थे उनसे सला करके फैसला किया कि नहीं मैं नहीं जाओंगा मुगल दर्बार में लेकिन मुगल बार्शा ने बुलाया है तो मैं अपने बेटे रा बहुत आग्या कारी भी था तो राम राय को मुगल दर्बार में भेजा गया राम राय की परसनालिटी बहुत इंप्रेसिव थी बादचीत हुई और अंगजे भी बहुत इंप्रेस हुआ और फिर एक ऐसी बात हुई जो मैं आपके दर्शब को साथ शेयर करना चाहता आपके टाइम पे भी अकबर बादचा को शिकायते भेजी गई थी कि इन्होंने एक नया करन्त तियार किया है उसमें मुसल्मानों के हिंदू के खिलाफ लिखा है तो अकबर ने उस टाइम पे अपने आप इन्वेस्टिगेशन की और उसने फैसला किया कि नई इस करन्त मे प्रेशर था कि जो गुरु गरंट साहब है उसमें कुछ तबदीलियां की जाएं लेकिन गुरु साब ने बिलकुल मना कर दिया जब राम राए को भेजा गया तो गुरु हर्राय ने एक बात कही कि बेटा और कुछ भी हो जाए तुमने जाके वहां पे गुरुबानी में क तबदीली नहीं करनी है क्योंकि यह गुरु नानक का क्रंथ है इसमें किसी दुनिया का जितना भी बड़ा बादशाह हो उसके कहने पर हमने कुछ चेंज नहीं करना है आपने कहा कि धीरमल के पास गुरु गरंट साहिब थी हाँ जो और वैसे भी बानी बहुत लोगों को क राम रहे नहीं अपने पिता जीव का जी आप जैसा कहता है वैसा ही होगा चला गया दरबार में बहुत डिसकशन हुई फिर बात आनी शुरू हुई गुरु गर्बानी की तो औरंग जेब ने एक अबजेक्शन पेश की उसने कहा कि आपके गरंथ में ना कुछ मुस्लमान किया जल्दी करे पुकार जल जल रोवे बपडी चड़ चड़ पवे अंग्यार नानक जिन करता कारण किया सो जाने करतार अच्छा इस तो का मतलब डीप है वो ये कहता है कि हिंदू और मुसल्मानों में कोई फरक नहीं है वो कहते हैं कि हिंदू जब किसी की मौत हो जाती है तो जलाते हैं मुसल्मान दफनाते हैं लेकिन शरीर की मिट्टी बन जाती है क्या पता किसी टाइम कोई कहार घड़ा बना रहा हो तो बनाने के टाइम उसी मिट्टी को आग में डालता है तो फिर बात तो वही हो गई ना दफनाया या जलाया इसका जो अबस्ट्रैक जाली तो राम राए डर गया राम राए डर के बोलता जणाब यह आपको किसी ने गलत बताया है मिट्टी मुसल्मान की नहीं है गुरु गरंसाहिब में मिट्टी बे-इमान की है और अंगजेब खुश हो गया लेकिन जब गुरु साहब को पता लगा कि राम राए ने ये को उमीद थी कि गुर्गदी मुझे मिलेगी रामराय ने फिर धीरमल के पास गया रामराय उसने कहा कि आप मेरी कुछ सफारिश करो और वो कोशिश करता रहा कि गुर्गदी उसको किसी तरीके से मिल जाए लेकिन जब गुरु साब का जब उनके जाने का टाइम आया तो उन्होंने गुरगदी दी अपने छोटे बेटे को हरकिशन को जिनकी उमर उस टाइम सिर्फ पांच साल थी और भी गुरगदी के हकदार हो सकते थे लेकिन उन्होंने इसका इसकी वज़ा क्या थी हम नहीं जानते लेकिन उन्होंने गुरगदी हरकिशन को बखशी गुरु हरकिशन की बहुत छोटी उमर थी वहाँ पे राम राए अपनी शरारते कर रहे थे दरबार में और अंगजेब को बोल रहे थे कि देखो ये तो ये गुरगदी मेरी है मुझे मिलनी चाहिए और अंगजेब ने सोचा क्यों ना मैं गुरु हरकिशन को भी दिल्ली में बुला लूँ और दोनों भाईयों के आपस में रिलेशन्शिप खराब होगा जो भी होगा फाइदा इसमें ही है क्योंके सिख दरम अलड़ी उसके रेडार पे आ चुका था तो अंगजेब ने फिर पेगाम भेजा के गुरु हरकिशन को दिल्ली बुलाया जाए राजा जैसिंग आए जो के एक हिंदू थे और सिख गुरुओं को मानते थे राजा जैसिंग जब पेगाम लेके आए तो गुरु हरकिशन जिनकी बहुत छोटी उमर थी उनने फैसला किया कि मैं दिल्ली जाओंगा लेकिन मैं मुगल बादशा के कहने पे नहीं जाओंगा वहाँ पे जो गुरु के सिख हैं जो गुरुणानक के पंत को मानते हैं मैं उनकी खातर जाओंगा तो वो दिल्ली आगए और वहाँ पे उनको ठहराया गया जैसिंग के बंगले में दिल्ली का सबसे बड़ा गुर्दवारब बंगला साथ है वो उसी जगह पे बना है जहां पर जैसिंग का बंगला था, इसके लिए उसका नाम बंगला साब पढ़ा है, दिल्ली में चेचक फैला हुआ था, वहां पर गुरू साब को, क्योंकि उमर छोटी थी, उनके अड़्वाइजर्स ने का, आपको यहां से ले जाते हैं, कि यहां पर खत्रा है, पर उन्हो ने कहा कि नहीं, अब मैं आया हूँ, मैं अपने जो गुरू नानक के पंत के जो फालवर्स हैं, मैं उनके लिए आया हूँ, मैं उनको मिलूंगा, वो दर्द में हैं, वो तकलीफ में हैं, वो सब को मिले, बिमारों को भी मिले, और उनको की बिमारी लग गई, और उनकी कि जब भी कोई कुरुके जाने का टाइम आया है , अपने जाने से पहले वो स्पॉष्ट करके जाते थी कि ग्रुग दी पे कोण बैठेगा तो पूछने लगे गुरु हर किषिण से बहू स्वार्र जूर हो गए थी गुरु अर्किष्ण ने सिर्फ इतनी बात कही नोटेट उमर क्या थी? साथ साल साथ साल उनकी उमर थी मैंने उनका बख्यान आपके दर्शकों गले में पढ़ता हूँ गुरु साब कहते बाबा बसे जे ग्राम बकाले बन गुर संगत सकल समाले कहते हैं कि जो बाबा अगला गुरु है वो बकाले शहर में बसता है बस इतना उन्होंने बताया और चल बसे अच्छा बहुत दिक्कत होगी कि गुरु साब तो अब रहे नहीं तो अब क्या करें? तो सबने सोचा कि भी बकाले उन्होंने इशारा किया है तो बकाले ही जाना चाहिए पंजाब में तो बकाले में जब गुरु साब के अन्तिम इस वख्यान के बारे में बात फैली तो बकाले में 22 गुरु आ गए सबसे आगे धीरमल उसका एक सबसे बड़ा एसिस्टन्ट था जो मसंद कहते थे जो गुरु के रेप्रेसेंटेटिव होते थे अपने आपको गुरु ही कहता था धीरमल और मसंद उसका था शीहन जो उससे भी ज़्यादा बदमाज था सबसे बड़ा डेरा उन्होंने जाके बकाले में लगा लिया 21 गुरु और आगे सबका कोई ना कोई संबंध था गुरु अरजन गुरु रामदास के परवार के साथ कोई अपने जनम पत्रियां सर्टिफिकेट्स ले आया प्रूव करने के लिए कि मेरा ये है और लोग आते तो गुरु कौन है किसी को पता ही नहीं था गुरु कौन है फिर ऐसा हुआ कि एक व्यापारी था जिसका नाम था मक्खनशा लुभाना वो मुगलिया फौज को प्रोविजन्स वो सप्लाई करता था बहुत बड़ा सप्लायर था उनका तो मक्खनशा लुभाना सिक गुरु को मानता था तो उसका ना बड़े तुफान में उसका जहाज डूबने वाला था तो मक्खनशा ने गुरु को अरदास की कि आप ना मुझे बचा दो और मैं फिर आपके सामने आके सौ अशर फियां रखूंगा शुकराने के तौर पे तुफान हट गया मक्खनशा बच गया इमानदार आदमी था तो जबीन पे आते ही उसने सोचा कि अब मैं गुरु के पास जाके जो मैंने जो प्लेज किया था उसको मैंने पूरा करना है तो उसको पता लगए कि गुरु साब बकाले में है पहुंच गया बकाले वहाँ देखा बाइस गुरु किसके सामने मैं जाऊं तो मक्खनशा बहुत बिजनसमन था भुशेहार अदमी था तो उसको एक बड़ा अच्छा एडिया आया उसने क्या किया कि एक एक करके ना सब के पास उसने जाना शुरू किया और जाके किसी को एक मोहर दी किसी को दो मोहरे दी वो मोहर लेके बहुत खुश बहुत अच्छे बहुत अच्छे तो उसको मक्खनशा को लगा कि जो मेरा सच्चा गुरू है उसको तो पता होना चाहिए कि मैंने किस चीज़ का वाइदा किया था शीहन उसको धीरमल के पास भी ले गया धीरमल ने बहुत अपना कनेक्शन गुरू साब के साथ बताया और उसको ब्लेस किया और जब उसने पांच मोरें दी बहुत खुशी-खुशी धीरमल ने ले ली तो मक्षनशा को पता लग गया कि ये भी नहीं है निराश हो गया बाइस के बाइस तो पर्खली है सारे अब क्या करूँ तो दुही हो के एक टाइम पे वो इन पबलिक बोल रहा था कि क्या पता गुरू साब ने ठीक भी कहा के नहीं मैंने तो सभी कंटेंडर्स के साथ बात कर ली है तो एक बच्चा बोला एक और है वो एक ना बाबा है जिसको बाबा तेगा कहते है आप उनसे मिले जाके वो शीहन साथ में खड़ा था वो हसने लग पड़ा कहते है उसका तो दिमाग खराब है अब बिलकुल उसके पास मत जाओ पर मक्खंशा कहता नहीं मैं जाओंगा जिकर हो रहा था तेग बहादर का जो के गुरु हर्गोबिंद के सबसे छोटे बेटे थे सो जस क्योंके history confusing है मैं reiterate करता हूँ गुरु हर्गोबिंद के सबसे बड़े बेटे थे गुर्दित्ता जी जो छोटी एज में चले गए थे उनका बड़ा बेटा था धीरमल छोटे बेटे थे उनके हर राय और उनके बाद हर किशन अब हम वापस जाते हैं गुरु हर्गोबिंद के परिवार में सबसे छोटे बेटे थे उनके तेग बहादर उनका पहला नाम था त्याग मल और उनका जो उनकी परिसनेलिटी थी वो त्याग वाली थी वो सब टाइम मेडिटेशन करते रहते भजन बंदगी में लगे रहते दुनिया के साथ ज़्यादा उनका तालुक नहीं था लड़ाई में उन्होंने लड़ाई में वो योधा की रूप में भी नज़र आते थे और उन्होंने इतनी बहादरी दिखाई लड़ाई में के उनका नाम त्याग मल से तेग बहादर रख दिया गया तेग होती है तलवार सो बहादर जो तेग चलाता है सो गुरू तेग बहादर बकाले में समाधी लाके मेडिटेशन कर रहे थे वहाँ पे मक्षण शा लुभाना गया और वही जाके उसने पांच मोरे सामने रखी और गुरू साब बोले ये तो वादा नहीं था तेरा जोर जोर से चलाता मक्षण शा निकला वहाँ से बार गुरू लाद्धे औरे मैं ढूंड लिया मैंने गुरू को और फिर उसने ऐलान किया और सिखों को एहसास था कि गुरू साब ते एक बहादरी है पर मक्षण शा लुभाने के ऐसे डेकलरेशन के बाद किसी के भी दिमाग में शक नहीं रहा और गुरू साब फिर नौवे गुरू उस टाइम पर करार हुए I think पिछले एपसोड में हमने कहा की एक consciousness transfer होता था जी गुरू की line में जी बेसिकली ये उसी बिलकुल का proof है की consciousness transfer हो बिलकुल इसके बार में थोड़ा बात कीज़े So देखिए हमारे दस गुरू थे जी दस जामों में वो हमें नज़र आए दस physical forms में जी लेकिन सिखिखिजम की ये बहुत fundamental एक हर सिख को विश्वास है और बिलीव है कि जो जोत उनमें थी वो एक ही थी और जोत एक गुरू से दूसरे गुरू तक ट्रांसफर हुई और ट्रांसफर ऐसे हुई हमने पिशली बार ये कौत की बात के बारे में discussion की थी कि जब गुरू नानक साब के जाने का time आया तो उन्होंने अपने सब से जो उनका humble उनका चेला था भाई लेना उसके आगे जाके माथा टेक दिया और सारे हरान होगे कि ये क्या हो गया कि गुरू चेले को माथा टेक रहा है तो उस time पे जो गुरू था वो एक इनसान के बजाए एक institution बन गया क्योंकि यही बात बार बार हुई और जब succession होता था तब कुछ रस्मे होती थी एक रस्म ये होती थी कि तब तक की जो भी बार नी लिखी हुई थी जैसे गुरू नानक साब ने अपनी जो बार नी लिखी थी और जो पीरों की बारी उन्होंने संग्रा करके अपने पास रखी थी वो पहले गुरू ने दर्ज हो गई इसी तरह ये हमारा विश्वास है कि जोत सब गुरू साहिवान में एक है तो जब अपने डेथ बेड पे गुरू हरकेशन बकाले की तरफ उन्होंने इशारा दिया तो उन्होंने बताया कि जो बकाले में गुरू है जोत अब उन में है पर गुरुपद के साथ एक political power भी associated था इसलिए इतने सारे power games चल रहे थे गुरुपद के पर power ही नहीं पैसा क्योंकि देखो गुरुनानक साथ जहां पे भी गए इतना वो घुमे हर जगा पे sick congregations बन गई और sick आते थे गुरु के पास अपनी अपनी जो उनकी समरता थी उसके हिसाब से वो चड़ावा लेके आते थे तो गुरु साब का तो ये अपरोच होती थी कि जो भी चड़ावा आया है वो पंत का है और इसको लंगर में इसका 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 इसक पर जोद खुद की प्रोटेक्शन को प्लान करता हूं बिलकुल बिलकुल और यह जोद आगे कैसे प्रोग्रेस हुई यह भी बहुत दिल्चस्प कानी है जो आप करेंगे हैं बात इसके बारे में भी इसे बहुत कम पॉड़कास होते हैं जहां मैं बस चुप रहेकर स्टोरी सुनता हूं यह उनमें से एक है पर इट सेज लॉट बाउट यू जब गुरु तेक बहादुर साब की ना एक बहुत अनोखी परसनालिटी है जी और जब उनको गुरगदी सौंपी गई तो उनको पूछा गया भी आप तो गुरु बन गए आपको कैसा लग रहा है तो कहत है कि Гरु सायब ने ये शबद उचारा जो सिरी ग्रू गरंद साहब में ही जो नर दुख में दुख नहीं माने सुख सन्यार भ्य नहीं जाके कंचनमाटी माने ने निंद्यान उस्तत जाके लोब मोह अब माना हरक सोगते रहे नियारो ने मान अब माना असा मनसा सगलते आगी जगते रहे निरासा काम क्रोध जे परसे नाहन तै घट ब्रम निवासा गुर किरपा ए जन को कीनी तै ए जुगत पछानी नानक लीन भयो गोबिंदसें जो प पानी संग पानी थोड़ा सा मैं एक्स्प्लेइन करता हूँ वो कहते हैं कि इनसान को ना हमेशा शांत सुभा होना चाहिए इनसान के लिए मिट्टी और सोना एक समान होना चाहिए इनसान के लिए उसकी अगर कोई प्रशंसा कर रहा हो या उसकी कोई निंदा कर रहा हो उस उसमें बार बार नज़र आता है और ये भी सिख गुरू साइबान का बहुत बड़ा एक उनकी परसनालेटी का ये हिस्सा है। और अगर हम हर एक गुरू की लाइफ में देखें, अभी हम गुरू गोबिन सिंग को भी देखेंगे, जिनकी लाइफ बहुत अलग थी, डिफरिंट थी, लेकिन ये जो बात गुरू तेक बहादर साब ने कही है न, यही बात उन में भी नजर आती थी, तो इस शबत से उनकी परसनेलिटी हमको समझाती है, गुरू तेक बहादर साब की, एक और सवाल पूसने, इस जोत और कॉंशिसनेस के ट्रांसफर के बार में जो हमने अभी बात करी, किसी भी इनसान के शरीर में जब वो कॉंशिसनेस ट्रांसफर हुआ, I'm sure कि उनके लाइफ टाइम के दौरान भी चेंजिस हुए होंगे, उनके खुद के पस्नालिटी में उस कॉंशिसनेस की वज़े से, इसके बारे कभी सोचा आपने, यह कुछ कह नहीं सकते हैं, क्योंकि देखिए, एक सिक होने के नारते हैं, तो मैं यही कहूंगा, कि जब अगले गुरू की चोन होती थी, वो यह यह उसका अधार था, कि अगले गुरू के अंदर क्या है, तो शायद उस जोत को रिसीव करने के लिए वो पहले ही मुकमल थे एकदम, कुछ किया नहीं सकते हैं, देखो यह बड़ी मिस्टिकल बाते हैं, लाइफ में बहुत सारी ऐसी मेटफिसिकल मिस्टरीज हैं, और हम ह विस्टिसिजम जो सिखी में है, वो उसके साथ engagement होती है, गुर्बानी के through, और क्योंकि ज्यादा बात हमेशा history की होती है, और चीजों की होती है, यह element एक side पे रह जाता है, लेकिन मैं आपको बस इतना ही, आपके स्वाल का जवाब मैं एक personal experience से दे सकता हूँ, हमारी कुछ बानिया है, जो हमें कहा जाता है कि तुमको रोज पढ़नी चाहिए, उचारनी चाहिए, मैं सिर्फ एक बानी की बात करता हूँ, यह है गुरु गोबिन सिंग जी का लिखा हुआ जाप साब, हर बार नहीं होता है, मैं सौ बार जाप साब पढ़ता हूँ, कई बार ऐसे time आ गा के भी similar experience होता है, so जो mysticism का जो element है, यह access होता है, this is just my personal opinion, मैंने किसी की किताब में नहीं पढ़ा है, यह मेरा अपना experience है, मेरे लिए यहां तो गुरुबानी संगीत से, यहां फिर गुरुबानी की बानी, जब तुम किसी एक particular, इसको हम common term के हैं, particular zone में जब तुम पहु होती है, क्योंकि चाबी नहीं है कोई, आप यह नहीं कह सकते कि आज मैं पार्ट करूगा तो मैं zone में पहुंच जाओंगा, अपने हाप ही होता है, ओ zone decide करता है, हमारे हाथ में कुछ नहीं है, थोड़ा और zoom out करके conversation करनी है मुझे, हर कोई इनसान ही है, at the end of the day, और जब हम क कि किसी भी धर्म के बार में बात कर रहे है, actually एक इनसानियत की कहानी है, right, मतभी human story है, बिल्कुल, बिल्कुल, तो मैं थोड़ इसे metaphysical plane में जाकर सोचके यह कह रहा हूँ, कि जिस जोत की बात हम कर रहे है, जिसने decide कि 10 gurus की एक line होगी, 10 gurus की एक कहानी होगी, उस जोत की main intention क्या थी, शायद मैं गुरुनानक देव जी से पहले के phase के बार में भी पूछ रहा हूँ, कि तब दुनिया कैसी थी, इस जोत की जरूरत क्यूं थी दुनिया को, इनसानियत को, इसके बार में तो हमने पिछले episode में बहुत detail में बात की थी और मैं दोराता हूँ थोड़ा सा देखिए, ये एक progression था, गुरुनानक साब से गुरु गोबिन सिंग तक, और बड़ा एक conscious effort हो रहा था, जैसे इमारत तियार की जाती है ना, इट पे इट रखके, गुरु साहिबान के period में आहस्ता आहस्ता institutions बनती रही, add होती रही, और जब गुरु गोबिन सिंग जी ने उन्होंने क्या किया, उसके बारे में मैं suspense नहीं खोलूगा, बाद में बात करेंगे, उस time पे जो गुरु नानक साब का mission था, एक तरीके से वो मुकमल हो गया था, मुकमल ऐसे हो गया था, कि एक panth बन गया था, उस panth का एक grant था, जिसमें सिर्फ सिख गुरु साहिबान का नहीं था, उसमें हिंदो भक्तों का भी ग्यान था, मुस्लिम पीरों का भी ग्यान था, तो एक panth त्यार हो गया था, एक grant त्यार हो गया था, एक मर्यादा त्यार हो गी थी, जिसमें जो panth के followers थे, उनको बताया जाता था, कि आपने कैसा जीवन जीना है, सो मकसद उनका यही था कि इनसान की हालत सुधरे, गुरुनानक साहब, गुरुनानक साहब बड़े एक practical philosopher थे, क्योंकि मैंने पिछली बार भी यह बात कही थी, देखे, जादफेद की बात सबसे पहले गुरुनानक साहब ने नहीं की, जादफेद की बात कभीर ने भी की, और बहुत सपश्टी से और बहुत जोर से की, लेकिन एक गुरुनानक साहब ही थे, जिन्होंने लंगर की institution बनाई, जो प्रैक्टिकली इस जादफेद को dismantle करने की कोशिश कर रही थी, तबाह करने की कोशिश कर रही थी, तो यह फरक था, तो गुरुनानक साहब ने अपन साहब की रचना की, और एक बहुत बड़ी institution उन्होंने बनाई, शहादत की, कि देखो, जब जुल्म एक हद तक पहुँच जाता है, तो उसका सामना करते तुम्हें अगर शहीद भी होना पड़े, तो हो जाओ, तो यह सब चीजें जब मिली, तब जाके यह पंथ मुकमल गुरु गोबिल सिंग जी के समय पर, पर इसी सवाल के बारे में मैंने बहुत सालों से सोचा है, कि एक्चुली इनसानों की कहानी में सिखों का क्या योगदान नहीं, बट उनकी formation की क्या वजह रही है, हाँ, हाँ, इसका मैं ज्यादा mystical, जगा पे जाके नहीं मैं practical point of view से ज जवाब दूँगा, मुझे बहुत कुशी हो रही है कि आप मेरा सवाल समझे, मैं समझ रहा हूँ, मैं बिलकुल समझ रहा हूँ, मेरे लिए as a practicing Sikh, अब मैं थोड़ा सा diverge करने वाला हूँ, मैं अपनी कहानी थोड़ी सी पताता हूँ आपको, मैं जब इंडिया से गया था, तो मेरे सिर पे पगड़ी थी और मेरी शकल सूरत सिखों वाली थी, लेकिन मेरा कोई connection नहीं था सिखी के साथ, कैसे बनाएं बहुत लंबी कहानी है, ये किसी और टाइम बात करेंगे, लेकिन एक जो चीज जिसने मुझे बहुत influence किया, वो ये थी, कि जो 18th century थी खास करके, गुरू गोवन सिंग जी के जाने के बाद, जैसे सिखों ने अपनी लाइफ बनाई और जो जो कुछ सिखों ने किया, उन्हों ने जतनी कुरबानियां दी, ये बात मुझे बहुत ज्यादा, इस बात ने मुझे बहुत inspire किया, और मेरा अपना सफर सिखी में तब, उस वज और बड़े ब्रीफ में जो गुरु नायारदऑ सब्ता के फिलासिफी दी और गुरु नायारदऑ सभार जेजिए विल्दू कोई फरक नहीं है इन्सितुशंस और बने फिलासिफी वही है गुरु नायारदऑ सह जब सेयतपूर पहुंचे और उन्हें देखा कि बाबर ने एक बड़ा कतले आम रचाया था वहाँ पे तो उनके अंदर से एक चीख निकली और ये जो चीख थी ये एक कमपैशन की चीख थी गुसा भी था कि ये क्या हो रहा है लेकिन उसमें बहुत दर्द था जो लोग जो पीड़त थे उनके लिए दर्द था सो मेरे हिसाब से जो सिख धर्म की बुनियाद है न वो ये दर्द ही है और अगर आप पूछें कि सिखिजम क्या रेप्रेसेंट करता है बहुत कुछ रेप्रेसेंट करता है लेकिन मेरे लिए मैं बहुत परसनल पॉइंट और व्यू से आपका जवाब दे रहा हूँ कि जो सिख इतिहास गवा है कि जब भी कमजोरों पे वार हुआ है तो सिख हमेशा कमजोरों के साथ खड़े है इसका मजब के साथ कोई तालुक नहीं जल्म करने वाला मुसल्मान हो, हिंदू हो, सिख हो, कुछ फरक नहीं पड़ता बात ये है कि जल्म कौन कर रहा है और दर्द किसको हो रहा है हर एक टाइम पे सिखों ने उसका साथ दिया जिस पे अत्याचार हो रहा था दुनिया में जो भी तुमको ठीक नहीं नज़र आता है उसके बारे में कुछ करो तो इस हिसाब से ये बहुत एक प्रैक्टिकल फेथ है इंस्टिउशन की वज़ा से और इस सिधान्त की वज़ा से अब हम ये भी कह सकते हैं कि क्या ऐसा होता है हमेशा नहीं होता है क्योंकि सिध भी तो इनसान है जब किसी पे जल्म हो रहा होता है तो हम कई बार दूसरी तरफ मुझ कर लेते हमने क्या लेना हम अपना लुक्सान क्यों कराए I am sure, I know, सिखों ने भी ऐसा किया है लेकिन जो एक आपकी एक कौमी पहचान है अगर वो टर्म यूज करें वो सिखों की पहचान ही ये है कि जब कोई और तकलीफ में होता है तो सिख दोड़ के आते है यही है गुर्णानक साब का कमाल क्योंकि अगर आप ने भारत में वक्त बिताया है आप ये experience करते हो 20-30 साल बिताया हुए हमेशा हर भारतिया ने notice किया होगा I feel जिनकी interaction सिखों के साथ रही है कि मदद हो गई है सिखों के वाचे तरह होप की ये जो ये intention ये image हर भारतिया तक पहुँचे क्यों नहीं पहुँचना चाहिए क्योंकि देखो जो गुर्णानक साब की philosophy है वो सिखों के लिए थोड़ी है वो तो दुनिया के लिए है ये अलग बात है कि modern world में हर religion में एक किसम की identity बड़ी important हो जाती है लेकिन जो सिधान्त है ये तो सब का सिधान्त है कौन इसके साथ लड़ सकता है सिधान्त से पर किसी को तकलीफ है तो मदद करो जाके ये तो human अपना basic human instinct है आपने exactly answer कर दिया कि जो मैं पूछ रहा था शायद मैंने question को अच्छे से frame नहीं नहीं बहुत अच्छी तरह frame किया आपने exactly ये ही बूछ रहा था ये भी कहना चाहूँगा कि उपर वाला ये ही की होता है सब का उस जोत की formation हुई अच्छा अब एक इसी theme के साथ मिलती जुलती मैं आपके साथ एक बात share करना चाहता हूँ जी so गुरुत एक बहादर गुरगर्दी पे थे और उनके जो सिख थे वो सारे हिंदुस्तान में फैले हुए थे तो एक टाइम पे गुरु साब ने फैसला किया कि जो पूर्व की तरफ सिख है उनको वो मिले जाके तो वो निकले वहाँ से कानपूर, लखनाओ, इलाबाद गए पतना गए पतना में जब थे तो उनके घर में एक बच्चा पैदा हुआ जिसका नाम रखा गया गोबंद राए अच्छा, गुरु साब अपनी यात्रा पे थे तो माता गुजरी जी और इन्फिंट गुरु गोबंद राए वो पतना में रुक गए और गुरु साब आगे गए वहाँ से, बुद गया गए धाका गए, जहां पे सिख होते थे तो साथ में उनके एक औरंगजेब का हिंदू जेनरल था जिसको जो गुरु साब के बहुत ख्लोस था और उसको ये असाइन्मेंट मिली गई थी कि काम रूप में जाना है, असाम और वहाँ पे एक किसम की बगावत चल रही थी तो काम रूप के बगावत को आपने जाके उसको ठीक करना है तो वहाँ पे गुरु साब गए और दो तीन साल उन्होंने उस टाइम वहाँ पे बिताए, असाम में बिताए जब वह वापस आए तो उनको पंजाब से संदेश आने शुरू हो गए कि आप आईए, यहाँ पे आपकी ज़रूरत है उन्होंने कुछ साल पहले पहाडों में एक बिलासपुर के राजा की विद्वा से एक गाउं खरीदा था जिसका नाम था माकोवाल, तो वहाँ पे उन्होंने अपना डेरा बना लिया था गुरू तेक बहादर साब ने और माकोवाली बाद में जाके अनांतपुर बना, तो वह वापस माकोवाल चले गए पता लगा कि औरंगजेब के राज में फोर्सिबल कंवर्शन इसलाम की कंवर्शन शुरू हो गई थी उनके पास एक डेलिगेशन आई कश्मीर से, तो उसकी अगवाई कर रहे थे पंडित किर्पाराम दत जिनका गुरू साब के परवार के साथ संबन था, और कहते हैं कि उन्होंने गुरू गोबिन सिंग जी को पढ़ाया भी था तो पंडित किर्पाराम दत उनके पास आए और उन्होंने दर्खवास्त की कि देखिए जो हाकिम है कश्मीर का इफ्तिकार खान उसने एलान कर दिया है कि इसलाम अपना लो, नहीं तो जान से जाओगे, तो हमने बहुत जतिन किये हम कुछ नहीं कर सके अब आपके पास आए है यही आप ही हमारी आखरी यह हमारी उमीद है कि आप किसी तरीके से और अंगजेब को समझाईए कि हम मुसल्मान नहीं बनना चाहते और हमें वो बख्ष दे तो कहते हैं कि उस टाइम पे एक डायलॉग हुआ जिसके बारे मैं थोड़ा सा आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ बहुत लंबा हो जाएगा इसलिए मैं शॉर्ट वर्जन बताता हूँ तो यह जो मैं एकसव पढ़ रहा हूँ यह ब्रज भाशा की एक किताब है जिसका नाम है शहीद विलास यह भाई मनी सिंग एक बहुत बड़े सिख्वे हैं गुरू गोबिन सिंग जी के उनके बारे में हम बात करेंगे उनके बारे में लिखी गई है कवी सेवा सिंग ने लिखी है तो इसमें जो डायलॉग होता है कश्मीरी पंडितों में और गुर्तेग बहादर में उसका बेयान में थोड़ा सा पढ़ूँगा हाथ जोड कहयो किर्पा राम दत ब्रामन मतन गराम हमरो बल अब रहो न कई हमरो बल अब रहो न काई हे गुर्तेग बहादर राई गज के बंदन काटन हारे तुम गुर्णानक हैं वतारे जिम द्रोपती रखी लाज दियो सवार सुदामा काज फिरत फिरत प्रब आए तुम्हारे ठाक पए हों तो दरबारे सेवा हरी इम आज गुजारी तुम कल जुग के क्रिशन मुरारी सो वो हिंदू माइथालोजी के एक्जाम्पल्स देखे के भी जैसे इंदर ने हाथियों के राजा गजराज को बचाया था जैसे क्रिशन ने दुरपती को बचाया था हमें बहुत जरूरत है और बस आप ही हो हमारा ठिकाना हम आपके पास आए हैं तो कहते हैं कि गुरू साब बहुत सोच में आ गए काफी दिर उन्हें ने सोचा और उन्हें कुछ उचा रहा बल छुट क्यो बंदन परे कचू नहोत उपाए कहो नानक अब ओट गर गजजू हो सहाए बहुत मुश्किल समा आ गया है कुछ समझ नहीं आ रहा है कि क्या किया जाए हे प्रभू अब तू ही बचा सकता है जैसे तूने हाथियों के राजे को बचाया था सारे पंडितों का चहरा उतर गया उनको तो लगा कि गुरू साब ने तो मना कर दिया कह रहे कि भगवान की हाथ में है बोले कि क्या करें अब तो कहते हैं कि नौ साल की उमर के गोबिंदराय बोले अच्छा एक बात मैं क्लारिफाई करना चाहता हूँ कि यह जो दो तुके में पढ़ रहा हो ना यह गुरू गरंट साहब में है और यह नौवे गुरू साहब के अंडर आती है कि नौवे गुरू साहब ने उचा रहा है लेकिन यह पॉपिलर ट्रेडिशन हमको यह कहता है कि यह एक छोटा सा डायलॉग हुआ तो क्योंकि गुरू गोबिन सिंग्ग की बानी गुरू गरंट साहब में नहीं है नौ में पाशा गुरू तेक भाद और तक की बानी है गुरू गोबिन सिंग्ग जी की अपनी बानी दूसरे गरंट में है जिसके बारे में हम थोड़ा हाथ में ही है तुम ही सहाई और नानक कौन गुरु तेग बहादर क्योंकि वो नौवे नानक थे तो हम ऐसे ही बिलीव करते हैं गुरु गुरु तेग बहादर को एसास हो गया कि मेरा बेटा त्यार है तो उन्होंने कहा पंडित किर्पाराम को चलो दिल्ली चलते हैं निकल प बनाके उनको दिली ले गए वहां पे कहते हैं कि बहुत लंबा डायलॉग शुरू हुआ गुरू साइब और अरंग्जेब की बीच में बड़ा कौजल डायलॉग हुआ पहले कि औरंग्जेब ने सिख धर्म के बारे में पूछा, इसलाम धर्म के बारे में पूछा, बहुत सती दास, भाई मती दास, भाई दयाला, एक को उबल दी देग में उबाल के मार दिया, दूसरे को रुई में लपेट के रुई को आग लगा दी, तीसरे को आरे के साथ चीर दिया, कि शायद इसके साथ इन पे कुछ असर हो, पर गुरू साब ने एक ना सुनी, तो ये भी कहानी बनी हुई है कि गुरू साब ने कहा हाँ उन्हें कहा कि अगर इतने बड़े पीर पैगंबर हो तो कुछ करामात दिखाओ तो गुरू साब कहते कि देखिये गुरु नारक साब का ये पंथ है इसमें करामात जैसी चीज का कोई स्थान नहीं है तो करमाद तो मैं आपको नहीं दिखा सकता हूँ, नहीं दिखानी पड़ेगी, कहते हैं अच्छा ठीक है, मैं इस कागस पे एक मंत्र लिखता हूँ, और ये मैं अपने गले में पहन लूँगा, और ये इतना ताकतवर है, कि कोई तलवार मुझे कुछ नहीं कर सकती, तो मैं जलाद बुलाया जाता है, वो अपनी तलवार चलाता है, और गुरू साब का सिर तन से अलग कर देता है, और जब वो कागस देखते हैं, उस पे लिखा होता है, सीस दिया पर सिरर ना दिया, अब मैं गुरू गोबिन सिंग जी की एक रचना आपको छोटी सी पढ़के सुन जो उनकी अपनी आटोबायाग्रिफी बिचितर नाटक में दर्ज है, तिलक जंजूराखा प्रबताका कीनो बडो कलू में साखा सादन हेत इते जन करी, सीस दिया पर सीना उचरी, धर्म हेत साखा जन किया, सीस दिया पर सिरर ना दिया, नाटक चेटक किये कुका जा, प्र प्रिकर फोर दलीस सिर प्रबपुर किया पयान, तेग बहादर सीक्रिया, करीन किन हूँ आन, तेग बहादर के चलत भयो जगत को सोक, है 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 सब जग भयो, जै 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 सुर लोक, तो इसमें वो अपने पिता जी की शहादत का वर्नन कर रहे हैं, और कहते हैं, कि सिख तो प पैंता है, और माथे पे तिलक लगाता है, उसको पूरा हक होना चाहिए, और इसके लिए उन्होंने जाके अपना शरीर त्याग दिया, और कहते हैं, ठीकर फोर दलीस सिर के दिली के राजे, दिली के राजा रूपी जो घड़ा है, उस पे अपने आप को उन्होंने फोड इस सिध्धान्त को पका करने के लिए उसी सिध्धान्त जिसकी हम दो मिनिट पहले बात कर रहे थे, तो ये ऐसे अंत हुआ गुरु तेक बहादर साब का, उस चिट्टी पे क्या लेका था पर सिरर ना दिया, सिरर मैं एक्स्प्लेंट करता हूँ, मेरे को आफ टॉप आप हैड याद नहीं आ रहा है, मतलब कि अपनी जो मेरी बिलीफ है, मेरी कॉंशन्स है, उसको मैं नहीं त्यागने को त्यार, सरीर बेशक मेरा तुम ले लो, तो ये एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट था, सिख हिस्ट्री में, क्योंकि शहादत गुरु साब की, obviously सारे सिख जगत में समाचार फैल गया कि ऐसा हुआ है, तो गुरु साब तब 9 साल के थे सिरफ, और कहते हैं कि इस शहादत का उनकी आगे की लाइफ के उपर बहुत ज्यादा असर भी आया, और हम देखेंगे अभी किया असर आया, सो गुरु गोगन सिंग जी जाके मक्कोवाल में वस कए और वहां पे वो कई साल रहे, उन्होंने फाज भी कठी करनी शुरू की दुबारा से, तो वो काफी ताखतवर हो गए वहां पे, अननदपुर साहिब के एरिया में, आसपास उनके कई रियास्ते थी, जिनमें राज पूत राजे राज करते थे, वो ऐसे परवार थे जिन्होंने 900 सालों से वो राज कर रहे थे, मतलब जिसको हम अंग्रेजी में ब्लू बलड कहेंगे, कि पुराने राजे, राजे बहुत उनकी मरियादा, बहुत उनमें अनक इस टाइप के राजे थे वो वहां पे, तो उन थोड़े से वो शक्की हो गए, तो जैसे फौज बढ़ती गई और गुरू साब की ताकत बढ़ती गई, तो उनमें थोड़ा सा डर उनका राजों का बढ़ना शुरू हो गया, गुरू साब ने एक बहुत बड़ा ड्रम बनवाया नगारा, जिसका नाम था रंजीत नगार तो जब सिक शिकार विकार पर जाते जिब गुरू साब जाते तो रंजीत नगारा बचता था, बिलासपुर कहलूर का राजा जिसकी राजधानी बिलासपुर थी, वो इन सब में से अनकी था, और जब रंजीत नगारे की आवाज सुनाई दी, तो बिलासपुर में तो डर चागया कि भी हमला होने वाला है तो उसने अपने मंत्रियों से पूछाए क्या हो रहा है उन्होंने पता किया जाके ये गुर गोबिंद राय उस ताइम पे उनका नाम गोबिंद राय था गोबिंद राय अनांदपूर वाले हैं ये आये हैं नगाडा उनका बजरा है तो उसको बहुत ज्यादा इस बात की तकलीफ हुई और इसी तकलीफ की वज़ा से ही उन्होंने गुरु गोबिंद सिंग जी को हरैस करना शुरू किया तो गुरु गोबिंद सिंग जी की एज मेरे को अच्छी तरह से मेरे ध्यान में नहीं है पर टीन्स में होंगे क्योंके नौ साल की उमन पर उनको गुरु गद्धी मिली थी तो पॉटा साब जाके वो काफी देर रहे तो वहां पर ये जो पहाडी राजे थे उनके साथ उनका बहुत बड़ा एक मुकाबला हुआ जो की पहली लड़ाई थी जो गुरु गोबिन सिंग्जी ने लड़ी उसका नाम एक जगा है वहां पर भंगानी तो ये भंगानी का युद्ध था और इस युद्ध के बारे में मैं थोड़ा सा आपको बताना चाहता हूँ युद्ध की वज़ा ऐसे हुई कि जब गुर्तेग बहादर साब असाम गए थे तो वहां का जो राजा था वो उनका उपाशक बन गया उनका फॉल्वर बन गया तो कई सालों बाद राजा जिसका नाम था राम राय उसका बेटा रतन राय गद्धी पे था तो रतन राय को पता लगा कि गुरु गद्धी पे इस टाइम पे गोबिंद राय है तो उसने सोचा कि वो जाके उनको मिल के आए यह वो सेम राम राय है? ने ने यह दूसरा राम राय है यह असाम का राम राय है तो उनका बेटा रतन राय गुरु साब के पास आया तो बहुत अमीर रियास्त थी वो तो बहुत कीमती तोफ़े लेके आया गुरु साब के लिए कई चीजें कहते हैं लेके आया लेकिन सबसे कमाल का तुफा था एक चोटा सा हाथी जिसका नाम रखा गया प्रसादी हाथी तो बहुत हुश्यार हाथी था ये जब गुरू साब तीर चलाते थे ये कोई तीर चलाता था तो हाथी जाके तीर को वापस लेके आता था वो अपनी सूंड में लोटा पकड़ा के पानी लेके हाथ धुलवाता था तो कभी किसी ने ऐसा हाथी देखा नहीं था सब बहुत वावा हुई कि रतन राय कमाल के तुफे लेके आये हैं तो वो अपने रिस्पेक्स बे करके चला गया वापस तो कहलूर का राजा भीम चंद उसके बेटे की शादी गड़वाल के राजा फते चंद के साथ तै हुई तो भीम चंद जब गुरु साब के पास आया तो उसने ये सारे कीमती तोफे देखे तो इल्विल तो पहले से ही था तो उसको लगा देखो ये गोबिंद राय कहां से कहां पहुँच गया ऐसी कीमती तोफे ये हाथी तो ना सिर्फ मेरा होना चाहिए ये किसी और के पास ऐसा हाथी नहीं होना चाहिए तो उसने अपने मंतरी को भेजा कि देखिए मेरे बेटे की शादी है तो उसके लिए ना आप ये हाथी हमें उधारा दे दो इंटेंशन ये थी कि एक बार ले लिया तो वापस नहीं करना अगर वापस मांगेंगे तो जगडा होगा और जगडा तो वो करना नहीं चाहेंगे रतन राय जाते हैं टाइम गुरू साब से बेंती करके गया था कि आपना मेरे जो तोफ़े आना ये अपने पास ही रखना किसी को मत देना मैं बहुत प्यार के साथ लेकि आया हूँ तो गुरू साब ने सोचा और कहा नहीं ये हाथी हम नहीं दे सकते हैं क्योंकि हमारा एक सिख लेके आया हमारे लिए हमारे पास और बहुत अच्छे हाथी हैं आप इनमें से कोई भी ले लो तो वो नराज हो गया भीमचंद बहुत बहुत नराज हो गया और उसने सोचा कि इस फकीर को मैं सबक जरूर सिखाऊंगा क्योंकि फकीर मानते थे ना कि ये रिलिजिस फिगिर्स हैं ये कौन होते हैं नगाड़ा बजाने वाले ये क्यों अपनी फौज तियार कर रहे हैं शादी का टाइम आया तो जहां पे वो यमना नदी को पार करते थे जाने के लिए वहां पे गुरू गोबिन सिंग जी का कबजा था उस क्रासिंग को पार करते तो भीम चंद का रास्ता बहुत छोटा हो जाता तो भीम चंद ने अपना नुमाइदा भेजा पूछने के लिए कि हम यहां पे क्रास कर ले तो गुरू साब को भी थोड़ा गुसा आया वा था उस टाइम पे उन्होंने वापस यह कहा कि अगर आप मेहमत है तो कर लो अब शादी विया के टाइम पे वो कांफरेंटेशन नहीं चाहते थे तो भीम चंद ने फिर लंबा रास्ता लेके वो गड़वाल गया अपने बेटे के शादी के लिए लेकिन गुरू साब ने कहा कि आपका बेटा क्रॉस कर सकता है क्योंकि उसके साथ मुझे कोई तकलीफ नहीं है तो उनका बेटा आया अपने टेंडेंस के साथ गुरू साब ने उसे बहुत प्यार से उनको मिले उसको क्रॉस कराया और वो चला गया अपनी शादी पे गुरु साब का एक वजीर था नंद चंद उसको उन्होंने भेजा क्योंकि फते चंद गुरु साब के बहुत करीब था कड़वाल का राजा उसके पास भेजा उन्होंने एक लाख रुपए की रकम लेके जो बहुत उस टाइम पे बहुत ज़्यादा होती थी भीमचंद गुसे में था जब शादी के टाइम पे वहाँ पे नंद चंद नजर आया भीमचंद बोता राजा फते चंद को ये क्या कर रहा है याँ पे उसने का बहुत देखिये कुरू साब हमारे करीब है वो आप आनी सकें उन्होंने अपनों नमाइदा भेजा है तोफ़ा लेके आया है भीमचंद कहता इस तोफ़े को वापस कर दो फते चंद कहता कैसे वापस कर दो अब उसकी दुबारा शादी होगी नहीं होगी बेजिती होगी बरादरी में ये सब बाते सुनके हाँ एक शर्थ भीमचंद ने और रखी उसके सामने कि हम इस गोबिंद राय को उस पर हम हमला करने वाले हैं क्योंकि इसने हमें बहुत सताया और आप भी लड़ाई में हमारे साथ शामल होंगे तो फत्यचंद कहता मेरा तो उनके साथ कोई जगड़ा नहीं है मेरा तो बहुत प्रेम प्यार है मैं कैसे लड़ाई कर दूँ तो उसने कहा कि नहीं अगर आपकी बेटी जी की तरफ बढ़े और गुरु गोबिन सिंग्जी के पास छोटी सी फौज थी साथ में जो आम सिख थे कोई हलवाई कोई किसान जिसने कभी लाइफ में तलवार नहीं उठाई थी उनकी फौज गुरु गोबिन सिंग्जी ने तियार की तो बहुत बड़ा युद्ध हुआ भंगानी मैं अच्छली देख के आया साइट को वहाँ पे कुछ नहीं अभी सिर्व एक केत ही है भंगानी पे बहुत बड़ा युद्ध हुआ ये पॉंटा साब के पास में हिमाचल प्रदेश में जिसमें जो सारे पहाड़ी राजे थे उनको गुरू साब की एक बड़ी कमजोर आर्मी ने हरा दिया और फिर गुरू साब वापस अनंधपुर चले गए तो ये सिद्ध हो गया था राजों को के ये बहुत ताकतवर भी हैं जोदे भी हैं और हम इतनी अराम से इन पर काबू नहीं पा सकते अनंधपुर में जाके गुरू गोबिन सिंग जी ने एक तो किला बनाया अनंधगर किला बनाया उसको तकड़ा किया सो भंगानी के युद के बाद गुरू गोबिन सिंग जी ने फैसला किया गोबिंडराई उस ताइम पे गोबिंडराई थे उन्होंने फैसला किया कि वो वापस अनन्दपूर साहिब चले जाएंगे और वहाँ जाके उन्होंने अनन्दपूर का जो किला था अनन्दगड उसको और मजबूत किया और एक ऐसा समा आया से किफिहास में जब पहली बार एक राज दर्बार लगने लगा अनन्दपूर में तो योधे तो बहुत जब भंगानी की योध की बात फैली तो बहुत सारे यंग वारियर्स योधे गुरू साब के पास आए उन्होंने सब को अपनी फौज में रखा लेकिन साथ साथ वहां पे दर्बार का एक और एस्पेक्ट था वो ये था कि उच्च कोटी के कवी और लेखक गुरू साब के दर्बार में आके बस कए और वो इंकारिज करते थे सब को कहते हैं कि बावन मशूर कवी उनके दर्बार में होते थे उनमें से मैं दो तीन शक्सियोतों के बारे में आपके दर्बार को बताना चाहता हूँ सबसे पहले भाई मनी सिंग जो एक बहुत बड़े विदवान थे सिक्की के विदवान थे और उन्होंने अपनी लाइफ टाइम में बहुत सारी पुस्तिकें लिखी और बहुत सारा सिख लिटरिचर उन्होंने संग्रे भी किया एकठ़ा भी किया उनकी सिख टैडिशन में बहुत सारी उनका बहुत योगदान है और उनके बारे में हम थोड़ी सी बात करेंगे जब हम अनंदपुर साहिब की लड़ाई के बारे में निती शाश्त्र संस्कृत से ब्रज भाषा में उन्होंने उसका तर्जमा किया वो इसलिए कि ऐसे संस्कृत टेक्स आम लोक पढ़ने पाते थे ब्रज आम भाषा थी तो उन्होंने उसका तर्जमा कीया जिस तरह से अब हिंदी और उर्दू बिल्कुल तब ब्रज ब्रज चलती थी वहाँ पर आम आम इनसान की बोली थी वो और उनों उनका सबसे बड़ा योगदान था कि उन्हों ने गुरु गोबिन सिंग जी की पहली बायोगरिफी लिखी उनकी लाइफ टाइम में जिसका नाम है स्री गुर्सोबा ये एक बहुत ही कीमती ग्रंट है जिसमें उन्होंने गुरु साब के जो युद हुए उनका बहुत ही सुन्दर पोईटिक तरीके के साथ वर्नन किया हुआ है इसके अलावा बहुत सारे जो कांसेप्स गुरु साब के फिलासिफी के थे और खास करके जो आगे होना था जिसके बारे में ह भाई नंदलाल गोया तो भाई नंदलाल गोया फारसी के विदवान थे वो गजनी में वो बड़े हुए जहां पे उनके पिता दाराशिको की सेवा करते थे तो बहुत बड़े पर्शन स्कॉलर हुए और कहते हैं कि एक टाइम पे और अरंगजेब के दरबार में अक्सर ऐ होती थी तो एक बार एक शायद आगरा में कोई दरबार लगा हुआ था और किसी ने एक आयत की इंटरिप्रिटेशन की और अगजेब को इतनी पसंद नहीं आई तो उनका बेटा मौजम वो भाई नंदलाल के करीब था तो वो जानता था कि नंदलाल बहुत बड़े विद विद्वान है तो उन्होंने नंदलाल जी को कहा कि आप इसका तर्जमा करिए या इसका एक्स्विनेशन दीजिए तो जो नंदलाल ने दिया वो और अगजेब को बहुत पसंद आया और जब उनको पता लगा कि नंदलाल तो हिंदू है तो वो कहते कि इतना बड़ा विद और गुरु साब के दरवार के शायद सब से जाने माने रतन होए भाई नंदलाल फारसी में भी शायरी करते थे पंज़ाबी में भी लिखते थे बहुत सारे उनके लेख हैं जो सिक्षों के लिए बहुत कीमती है इनमेंसे है रहत नामा और तन्खानामा जो डौक्यमेंट क थी वो उनकी किताबों में लिखा है कहते हैं कि उच्चकोटी के फार्सी के कवी थे और जो बहुत मशूर पार्सी के शायर हुए है हाफिज उनके साथ उनके काम को कई बार कंपेर किया जाता है तो मैं एक छोटा सा नमूना भाई नंदलाल की कविता का आपके साथ शेयर करत हूँ और फिर हम कहानी को आगे बढ़ाते हैं एक दो लाइने में पढ़ूंगा दीन ओ दुनिया दर्कमंदे आफरी रुखसार मा हर्द ओ आलम कीमते यखतार मुए यार मा मानमे आरे मताबे गम्जए मिग्याने उ यक निगाहे जां फजाइश बस बवद दर्कार मा तो कह रहे हैं कि जो मेरा दीन है मेरा मजभ है वो आप में ही है कुरू साब को संबोदित कर रहे हैं और कहते हैं कि आपके केसों का एक बाल ये सारी काइनाद से भी ज्यादा कीमती है फिर कहते हैं कि आपकी एक नजर उसमें आपकी एक नजर में इतना कमाल है कि जो मेरा जीवन है वो आपकी एक नजर से बढ़ जाता है और मैं क्या मांग सकता हूँ सो ऐसे अंदाज में उन्होंने गुरू साब की उस्तत में बहुत सुन्दर कविताई लिखी हुई है फार्सी में सो ये कमाल के शायर थे और मैं आपको एक बात बताता हूँ कि मौडर्ण सिख मर्यादा में जब किसी गुर्दवारे में शबत की इरतन होता है गुर्बानी गाय जाती है तो तकریباً सारी बानी गुरू गुर्द साभ से गाय जाती है वो परवान है और कुछ लेक दसम गरंथ के जो कहते हैं कि गुरु गोबिन सिंग जी के रचे हुए हैं वो भी परवान है वो भी गाय जाते हैं इसके अलावा सिर्फ दो शक्सिये पे हैं जिनकी लिखी बानी को गुर्बानी कहा के गाया जाता है एक उनमें से है भाई गुर्दास जी जिनके बारे में हमने पिछले एपिजोड में बात की थी जो गुरु अर्जन साहब के स्क्राइब थे और जिन्होंने गुरु गुरंद साहब अपने हाथों से लिखा था सो जो उनोंने कॉमेंटरी गुरु गुरु कांत साहब वह गुर्बानी समझके गाई जाती है ऐसे ही भाई नंदलाल की रचनावए रचनाएं भी गुरुदारे में गुर्दावरे में। पर गाई जाती है तो इतना रिस्पेक्ट है भाई नंदलाल का सिख्पंत में अभी तक वो कहां से थे औरिजिनली मेरा है मुलतान से थे मुलतान से थे पर गजनी प्रोविंस में वो बड़े हुए और बाद में वो आगरा आ गए फिर जब यह हादसा हुआ जिसके आप मैंन अफगानस्तान में भी आम डाट शूर अब मैं बात करता हूँ थोड़ी सी दसम गरंथ के बारे में बड़ा टेक्निकल और लंबा टॉपिक है बहुत डिटेल में नहीं जाएंगे थोड़ा सा मैं इसके लिए इस पे एंफिसाइज कर रहा हूँ क्योंकि देखिए गुरु काली दाड़ी उनकी होती है हाथ में तलवार होती है एक हाथ में बाज बैठा होता है ऐसी डिपिक्शन हम देखते हैं नीले कपड़े नीले कपड़ों का कुछ वो मैं को इसका इतना स्पष्ट आंसर नहीं अभी दे सकता सो आल रफ्रें फ्रम दाट सो वो जाएज भी है क्योंकि बहुत बड़े योदा थे लेकिन उस रेप्रेजेंटेशन में उनकी परसनालिटी का एक बहुत इंपॉर्टन हिस्सा छुप जाता है अब देखिए गुरु साहिबान अब हम गुरु नानक साहब को देखते हैं गुरु गोबिन सिंग जी को देखते हैं उनमें हम जलाल का प्रतीक है ऐसे लगता है ना हमको हम उनकी एक दो कॉमपोजिशन सहम देखते हैं जिससे जाहर होता है कि गुरु गोबिन सिंग जी में जितना भी जलाल नजर आता था ना जमाल उनमें गुरु नानक साहब जैसा ही था कोई फरक नहीं था सो ये चंद लाइने स्री दसमगरंथ के सारी जाब साब जो एक बानी है जो हम रोज पढ़ते हैं उसकी पहली लाइने हैं करता हूं सो वो कह रहे हैं कि आपका ना तो कोई चिन है ना ही आपकी कोई पहचान है ये भगवान को डिवाइन को संबोधित कर रहे हैं कोई आपकी जात नहीं है कोई आपका कुल नहीं है कोई आपकी शकल नहीं है कोई आपको जानता नहीं है आप हमेशा काइम हो आप अ आपकी जो ताकत है वो इतनी महान है कि आप भगवानों देवताओं के देवता हो और राजाओं के आप राजा हो आप देवताओं के इनसानों के दानवों के सब के आप महाराजा हो जो सारी बनस्पत है वो भी आपकी जो उपमा है वो नहीं कर सकती वो आपकी आपकी जो शक सारी बनस्पत बार बार लगातार बयान करती है। आपके नाम इतने नाम हैं कि कोई सब नाम नहीं ले सकता लेकिन जो आपकी करामात है ये किसी से छुपी नहीं है। तो ऐसे ही कांसेप्ट बिलकुल हमको गुरुनानक साब की बारी में भी मिलते हैं। एक और एक्जामपल मैं आपको देता हूँ। आत्मो ओ आब को रिलाओ है अल्ला अभेक सोई पुरान ओ कुरान ओई एक ही सुरूप सभे एक ही बनाओ है। इसका भी छोड़ा सा ट्रांसलेशन। ये फिर से ये जो शबद है उसी धर्म निर्पेक्ष्टा को ये एम्फेसाइज करता है। एक हैं बस उन्होंने ये जो डिविजन्स बना लिए ये सब जूटी हैं। भगवान, देव, दानव, हिंदू या तुर्क मुगलों को मुसल्मानों को उस टाइम पर तुर्क कहते थे। अलग-अलग कपड़े पैंते हैं, अलग-अलग जगा में रहते हैं। बस इनी चीज़ों को देखके हमें लगता है कि इनमें फर्क है, फर्क कोई नहीं है। सबके एक जैसे आखे हैं सबके एक जैसे कान हैं सबके एक जैसे जिसम हैं और सबकी एक जैसे आते भी हैं बस हम सब अगनी पानी और हवा के बने हैं और उसमें हमने बाद में जाके मिल जाना है so same concepts जो concepts गुरु नानक की बानी में है वही concepts गुरु गोबिन सिंग जी की बानी में है पर उनकी बानी में फिर जलाल भी है और जलाल का मैं आपको एक example देता हूँ एक बहुत बड़े historian और writer हुए है गोकलचन नारंग जी डॉक्टर गोकलचन नारंग कहते हैं कि इतनी सुंदर कविता दुनिया के किसी literature में नहीं है इस शबद के बारे में वो कहते हैं इसमें गुरू साब डिवाइन को एक तेग तलवार की रूप में उसको संबोधन कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि आपकी तलवार इतनी जबरदस्त है कि जो बुरे लोग हैं उनके वो फोजों की फोजों को आपकी तलवार उड़ा देती है हर मैदाने जंग में आपका जलाल उसका कोई मुकाबला नहीं कर सकता आपकी जो आर्म है और तलवार है उसमें कोई फर्क नहीं वो एक ही है और आप उसी तलवार की ही रोशनी के साथ चमकते हो इतनी आपकी भारी चमक है कि जो सूरज की चमक है वो भी फीकी पड़ जाती है आपकी तलवार की चमक के पीछे के सामने जो अच्छे काम करते हैं उनको आप सुख शान्ती देते हो जो बुरे काम करते हैं उनको आप सजा देते हो जो हमारे पाप हैं वो सब आप नश्ट कर देते हो मैं आपकी शरण में हूँ मैं आपको संबोदित करता हूँ आपको सलाम करता हूँ आप ही सारी श्रिष्टी का कारण है और आपने ही सब कुछ बनाया है सो ये गुरु गोबिन सिंग जी का ये भी उनके कलाम में सी है और अब हम कहें कि इनके कलाम में तो जलाल है गुरु नानक के कलाम में तो जमाल ही जमाल है ये भी बात सची नहीं है क्योंकि जब गुरु नानक साथ ने बाबर को संबोधित किया था और उसके मूँ पे कहा था कि तु जाबर है उन्होंने अपने बानी में बिलकुल ऐसे ही विचार प्रकट किये हैं जिसमें उनका जो पावर है उनका जलाल है वो एकदम साफ साफ नजर आता है तो ये इस पॉइंट को समझना इसलिए जरूरी है कि खास तोर पे जो हमारे वे जोत एक ही है हाँ सिर्फ जोत एक ही नहीं है कथन भी एक है जो जजबात भी एक है और जो काम किये वो भी एक है देखिए गुरुनानक साब गुरुगोबिन सिंग जी से कम रेवलिशनी नहीं थे पर गुरुगोबिन सिंग जी ने तलवार उठाई गुरुनानक साब ने क गुरु गोबिन सिंग जी की हिस्ट्री है, उसके, हाँ नहीं, दो सब्जेक्स हमारे पास हैं. So, 1699 की विसाक्षी, गुरु साब ने दूर दूर तक अपने नुमाइदे भेजे, कि जहां जहां भी सिख रहते हैं, वो सब अनंदपुर आ जाएं. तो आगे, बहुत बहुत लोग आए, तो सब के दिमाग में ये बाद भी थी, गुरु साब ने बुलाया है, कोई खास बात होगी. तो एक मैदान था वहां पे, पास में छोटी सी पहाड़ी थी, वहां पे तंबु लगे हुए थे, कालीन बिचे हुए थे, तो हमारे कवी हुए हैं, कुएर सिंग, उन्होंने ब्रज कविता में ही किताब लिखी है, गुर्बिलास पाच्शाही दस्मी, जिसमें वो गुरु साब के इतियास को बियान करते हैं. उस दिन, उस विसाखी की दिन जो हुआ, उसको समझने के लिए हम थोड़ा सा इनकी राइटिंग को देखते हैं. पूरा सिक है कोई, सीस भेट गुर देवो सोई, ये सुन हुकम अधिक बहुभारा, भयो बिसम ये सकल संसारा, एक पी एक्स्प्लेइन. तो कहते हैं कि दिसाखी के दिन, गुरू साब ने सब को बुलाया, दूर दूर से लोग आए, और वहां खड़े होके गुरू साब क्या करते हैं? कहते हैं, यहां पे है कोई, जो मुझे अपना सिर देने के लिए तयार है, और ये सुनके सारे हरान हो गए, ये क्या बात कर गुरू साब सिर क्यों मांग रहे हैं किसी का? और आयो जगन नाफथा, तंबू के अंदर ले गए, तलवार के निकलने की आवाज आई, तलवार की चोट की आवाज आई, खून का नाला बहना शुरू हो गया और फिर गुरू साब निकले तंबू से अपनी तलवार रंगी हुई खून के साथ, सारे हरान हो गए, ये क् गया, फिर गुरू साब कहते हैं, एक और सिर, एक और उठके आया, फिर तीसरा आया, फिर चौथा आया, पांचवा आया, सब इकट के अंदर एक दम लोगों ने आपस में बातचीत करनी शुरू की, क्या हो गया गुरू साब को, आज तो अपने सिखों को ये जानवरों की तरह मार रहे हैं, क्या इनका कोई दमाग तो नहीं फिर गया, क्या हो गया गुरू को, सब में ऐसी बातचीत होनी शुरू होगी, तब गुरू साब तंबू से निकले, और उनके साथ थे वो पांचों, जो उठके आये थे, फिर गुरू साब ने कपड़े, उन्होंने सुंदर ने कपड़े पहने हुए थे, गुरू साब ने एक देग मगाई, और उसमें गुर्बानी का पाठ करके अपनी तेग चलाई, तलवार चलाई, और माता साहिब कौर, जो जिनको खालसा की मां का दरजा दिया जाता है, वो कहत ने ये पांच जो उनके सिख थे, जो अपना सिर देने के लिए तियार थे, उनको बुलाया, और उनको ये अमरत एक ही बाटे से पिलाया, और उन्होंने कहा, कि आप मेरे पंज प्यारे, पांच प्यारे हो, और उनको उन्होंने एक नया नाम दिया, सिंग, कहते हैं कि आज के बाद आपका जो अक सरनेम होगा वो सिंग होगा अच्छा यहां पर विचारना जरूरी है कि यह कौन थे और कहां से आए थे सो दया सिंग लहौर से आये थे दया राम था उनका नाम पहले मोकम सिंग द्वारका से आये थे साहिब सिंग बिदर से आये थे करनाटका में धर्म सिंग हस्तिनापूर से आये दिल्ली और हिम्मत सिंग जगनाथ पूरी से आये थे ये सारे so called नीची जातों में से थे और आपने देखा है North, South, East, West सो ऐसा लगा कि सारे हिंदुस्तान ने गुरू साब की आवाज को सुना आए और फिर इनको अमरित पिला के सिंग बना के गुरू साब ने उनके सामने अपना घुटना टेक दिया और उनको कहा के मैंने तो आपको सिंग बना दिया है लेकिन मेरे में इतनी ताकत नहीं है कि मैं अपने आपको सिंग बनाओ तो आप मुझे अब अमरित की दाथ दो ताके मैं भी गोबिंद राये से गोबिंद सिंग बन सकूँ सो उसके बाद यह जो पांच पैरे थे या पांच पैरे, इन्होंने गुरु गोबिन सिंग जी को अमरत पिलाया, और गुरु गोबिन सिंग गोबिन राए से गोबिन सिंग बन गयेॉ तो ये एक बहुत बड़ा दिन था सिकर इतिहास में जिसमें गुरु साब ने सिक्खों को एक नई मर्यादा बक्षी और उनको एक किसम में एक तरीके से इनिशियेट किया खालसा पंथ में और उन्होंने खालसा पंथ के बारे में काफी कुछ अपने सिखों को बताया कि आपने कौन सी मर्यादा रखनी है क्या करना है क्या नहीं करना तो आज की जो मौडर्न सिख आइडेंटिटी है वो उस दिन अनंदपुर साहिब की धरती पे 1699 की विसाकी के दिन इस्तापित हुई थी तो इसकी डॉक्यमेंटेशन भाई नंदलाल की राइटिंग्स में भी है इसकी डॉक्यमेंटेशन सेना पती की राइटिंग्स में भी है कुएर सिंग तो बाद में हुए है लेकिन जो उस ताइम पे मौजूद थे उन्होंने भी इन घटनाओं के बारे में लिखा है तो उस दिन से जो हम मौडरन सिखों की आइडेंटिटी है उसको काइम किया जाए तो सेनापती की गुर सोभा में थोड़ा सा उसका जिकर आता है जो मैं आपको सुनाता हूँ तो इसमें कुछ चीज़ें बेयान रहे हैं किहते हैं कि ए मेरा सिखोई होगा जो मेरी बात नहीं सुनेगा उसके बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता उसका हाल बुरा होगा और फिर कहते हैं कि क्या उन्होंने डिरेक्शन्स क्या दी अपने सिखों को, पांच की कुसंगत तज संगत को प्रीद करे, जो पांच का यहां पर जिकर हो रहा है, यह सब अलग अलग वो लोग हैं जिन्होंने गुरुओं के सक्सेशन को माना नहीं, पिर्थी चंद के फॉल क्यार करो, दया और धरमधारी त्यागे सब लालसा, हर किसम का लालच, हर किसम की लालसा को त्याग दो, दया और धरम को अपना लो, हुका ना पीवे, तमबाकू नहीं पीना, सीस दाड़ी ना मुडावे, ना तो सिर के बाल काटने हैं ना दाड़ी काटनी है, जो यह मेरी सिख आइडेंटिटी शुरू हुई जिसको early 20th century में formalize किया गया एक सिख रहत मर्यादा तियार की गई जो publish की गी उस time पे जिसको modern सिख आइडेंटिटी माना जाता है तो आपने कोई सवाल पूछना था पूछिए ज़रूर obvious सवाल है कि five case के बारे में बताईए जी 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 पर इसके अलावा भी और क्या होता है five case तो बड़े well known हैं और important भी है पहला है केश कि आपने बाल नहीं काटने हैं कड़ा जो steel bangle हम हाथ पे पहनते हैं कंगा जो एक हम चोटा इसी कंगी रखते हैं अपने बालों में कचहरा सो कचहरा होता है लंबे trousers briefs कहलो क्योंकि उस टाइम पे ज़्यादा लुंगी टाइप के कपड़े पहने जाते थे सो सिख baptized सिख या initiated सिख के लिए ये भी एक ज़रूरी requirement है और finally किरपान एक छोटी sword सो ये पाँच ककार गुरू साब ने अपने खालसे को बख्षे पर इसके साथ सिखान भी बख्षे हमारी रहत मर्यादा में बहुत clearly बेयान है ये सिखान जैसे के कोई भी intoxicant नी पीना शराब नी पीनी अब कोई कह सकता है कि तो पंजाब में शराब तो बहुत चलती है हाँ चलती है लेकिन गुर्गो बिंसिंग जी ने सकत मना किया था इसमें कोई किंतू परंतू नहीं है तंबाकू ने यूज करना कोई intoxicant ने यूज करना फिर अपने high moral character के साथ जीना ये सब चीजे रहत मर्यादा में दर्स हैं और फिर कुछ और ऐसी भी चीजे हैं कि ये पाँच पाणियों का पार्थ आपने रोज करना है शाम के टाइम आपने ये पार्थ करना है तो ये सब चीजें जो sick code of conduct, way of life मर्यादा जो मर्जी आप कहलें ये उनमें दर्च हैं अब हम आखरी चैप्टर में पहुंचते हैं जी गुरु गोबिन सिंग जी का जो के बहुत बहुत इंपॉर्टन्ट है sick history में सो गुरु साब अनांदपुर में establish हो गए थे बहुत ताकतवर हो गए कोई पहाडी राजा उनका मुकाबला नहीं कर सकता था कई लड़ाईयों पहाडी राजों के साथ भी हुई उन्होंने बहुत कोशिश की कि उनको अनांदपुर से हम हटा दे लेकिन वो अनांदपुर में एकदम द्रिड रहे, स्थापित रहे अच्छा ये जो सारे राजे थे ये मुगल तक्त के ही अधीन थे तो इन्होंने सोचा कि हम खुद तो कुछ नहीं कर सकते हैं बादशा से कुछ हम मदद मांगते हैं तो उन्होंने एक चिठी लिखी औरंगजेब को चिठी में ये लिखा कि सरकार हमें बहुत बड़ी मसीबत थमपे आगी है वो जो सिखों का गुरू तेग बहादूर जिसका आपने सिर काटा था बहुत अच्छा किया था आपने काटके उनका बेटा अब बहुत ताकतवर हो गया है और उसने कसम खा ली है कि वो बदला जरूर लेगा अपने पिता का बहुत ताकतवर हो गया है हमने तो सुनाया कि शायद दिल्ली पहुंच जाए तो आपको कुछ करना चाहिए इससे पहले कि ये मसीबत और बढ़ जाए आपको कुछ करना चाहिए तो अरंगजेब ने चिठी पड़ी और अरंगजेब ने पेगाम भेजा नवाब वजीर खान को तो उस ताइम पे पन्जाब में दो बड़े शहर या प्राविंस होते थे लहौर सबसे बड़ा था उसके बाद था सरंद सरंद का सुबेदार था वजीर खान तो अरंगजेब ने वजीर खान को कहा कि ये सब पहाडी राजों के आपने मदद करनी है और गुरु साब को अनानपुर से निकालना है आपने तो जबरदस सीज शुरू होगी घेरा हो गया अनापुर का कोई अंदर नहीं आ सकता था कोई बाहर नहीं जा सकता था गोला अंदाजी होनी चुरू हुई लेकिन किला बहुत तकड़ा था कुछ उसका असर नहीं हुआ जब लंबा टाइम निकल गया तो अंदर अनाज खतम होना शुरू हो गया तो लोग बहुत दुखी हो गये क्योंकि अंदर तो सिर्फ फॉजी नहीं थे ना लोग आम लोग थे बच्चे थे औरतें थी तो कुछ सिखों ने जाके गुरू साब को कहा कि हम ना किला छोड़ देते हैं यहाप तो भूके मर जाएंगे तो गुरू साब ने कहा थोड़ा सबर रखो पर जब सिखों ने खास करके बच्चों को देखा भूके वो सेह नहीं सके और फाइनली गुरू साब ने परवानगी दे दी कि हम किला छोड़ देंगे तो उसके बदले जो पहाड़ी राजे थे और जो मुगल हकूमत थी उन्होंने कहा कि आप बस किला छोड़ दो किसी का बाल बांका नहीं होगा, किसी को कुछ नहीं किया जाएगा कुरान पर कस्में खाई गई तो गुरू साब अपने सब सिखों को लेके अनानपुर से बाहर आ गए थोड़ी दूर गए थे कि पहाड़ी राजे और मुगल की कंबाइन फौज उन पर तूट पड़ी बच्चे बच्चे भाग गए पर फौज के उपर वो तूट पड़ी सब इदर उदर हो गए गुरू साब के अपने दो छोटे शैबज आ रहे, छोटे बच्चे उनकी माता माता गुजरी, वो भी बड़ी फौज का मुकाबला किया और गुरू गोबिन सिंग जी अपने दो बड़े साहिबजादे अजीद सिंग और जुजार सिंग उनको लेके एक वहाँ पे गड़ी थी, छोटा फोर्ट पक्का किला नहीं, छोटी गड़ी थी, वहाँ पे जाके उन्होंने पना ले ली, गुरू सापने तो चमकौर की गड़ी में क्या हुआ इसके बारे में हिस्टॉरिकल अकाउंट्स भी हैं, और भी अकाउंट्स हैं, लेकिन जो मुझे सबसे कमपैलिंग और अच्छा अकाउंट लगा, वो एक मुसल्मान शायर हुए हैं, अल्ला यार खान जोगी, उन्होंने एक मरसिया लिखा है जिसका टाइटल है गंजे शहीदा मरसिया होता है, जो मतलब किसी के मरने पे दुख की कहानी जब सुनानी होती, उसको मरसिया कहते हैं, तो इन्होंने मरसिया लिखा है मैं मरसिया की कुछ लाइने पढ़ता हूँ फिर आपको चमकौर की खहानी सुनाता हूँ जिस दिन हुए चमकौर में सिंगों के उतारे जलाए हुए थे सब गैज के मारे आखों से निकलते थे दिलेरों के शरारे सत्गुर के सिवा और गजबनाक थे सारे गुसे से नजर जाती थी अफवाज अदू पर तेगे सी निगाप पढ़ती थी दुश्मन के गलू पर जब दूर से दरिया के किनारे नजर आए डूबे हुए सरसा में प्यारे नजर आए बहुत सारे सरसा में डूब गए ये देख के बिगडे हुए सारे नजर आए, बिफरे हुए सत्गुर के दुलारे नजर आए, कहते थे इजासत नहीं है, हमें रण की, मिट्टी तक उड़ा देते हम दुश्मन के चमन की, सो सारे लड़ाई के लिए त्यार थे पर गुरू साब उनको अभी परवान की लड़ गुरू गोबिंद, रास्ते में गवा आए, दो दुरू गुरू गोबिंद, यहां पर जिकर है, दो मोती, मतलब उनके दो चोटे बच्चे रास्ते में कहीं वो खो गए, थे गम की जगा शान्ती पुरू गुरू गोबिंद, फुरमाएं वो सबसे नहीं मौका, ये नहीं है, कल जो वाई गुरू ने चाहा है, वो कल होके रहेगा, जिस खिते में हम कहते थे आना ये वही है, कल लुटके जिस जगह से जाना ये वही है, जिस जान पे हैं बच्चों को कटवाना ये वही है, मिटी कह देती है, ठिकाना ये वही है, तो गुरू साब चमकौर म इनके पास 40-50 से ज्यादा जोदे नहीं है साथ में उनके दो बड़े बेटे मौजूद है तो अगले एक दो दिन वहां पे बड़ी फौज का घेरा हो जाता है बड़े बड़े मुसल्मान, फौजदार, जर्नेल सब वहां पे हैं पहाडी राजों की फौज़े भी वहां पे है वो बार बार हमला कर रहे हैं चमकौर की गड़ी पे लेकिन कुछ वो कर नहीं पा रहे हैं सो आहस्ता आहस्ता जब ऐसास होता है कि यहां पे तो हम इवेंचली मारे जाएंगे सिक्खों के छोटे-छोटे जथे निकलने शुरू करते हैं और दिवार को फांद के मुगल फौज में जाते हैं और आहस्ता आहस्ता शहीद होने शुरू हो जाते हैं सो सबसे पहले गुरू साब का बड़ा बेटा अजीद सिंग उनसे प्रवानगी लेता है कि पता जी मैं जाओं तो वो बिलकुल बिना किसी जिजग के उनको कहते हैं जाओ तो अजीद सिंग जाता है कुछ सिक्खों को लेके गमासान युद होता है और वो मर जाता है फिर उनका छोटा बेटा जुजहार सिंग जिसकी उमर शायद 15 साल होती है उस टाइम पे वो कहता है कि मेरे बड़े भाई साब ने तो अपनी कुर्बानी दे दी है अब मेरा टाइम आ गया है तो ये अकाउंट्स में लिखा है कि जब वो जाने लगता है तो देखता है कि यहां तो मौत है तो कहता है कि मुझे पानी दे दो तो गुरू साब कहते है बेटा तुम्हें पानी की कोई जरूरत नहीं है जो तुमारे बड़े भाई के कदम जो उनके कदमों पे चलने का तुमारा टाइम आ गया है तुम जाओ और होसले के साथ हो जाता है और वो भी शहीद हो जाता है तो आहस्ता आहस्ता तकरीबन सारे सिख शहीद हो जाते हैं गुरू साब के बड़े बेटे तो जाई चुके होते हैं तो फिर एक ऐसी बात होती है जिसकी सिख इतिहास में और सिख आइडेंटिटी में बहुत ज्यादा इसकी बहुत बड़ी एहमियत है थोड़े से सिख बचते हैं अंदर गुरु साब भी वहाँ पे हैं और नतीजा उन्होंने करी लिया होता है कि फैसला ले लिया होता है कि नतीजा तो जाहर है मौती है तो पांच सिख गुरु साब के पास जाते हैं और उनको कहते हैं कि पंथ को आपकी बहुत जरूरत है गुरु साब कहते हैं नहीं मैं गड़ी छोड़ के नहीं जाओंगा तुम सब मेरे बच्चे हो मेरे बच्चे चले गए कोई मुझे इसका गम नहीं है हम सब साथ ही रहेंगे तो फिर ये सिख उनको याद दिलाते हैं कि जब अमरत संचार का टाइम हुआ था तब आपने हमारे आगे घुटने टेके थे और आपने कहा था कि पाँच प्यारे जो हैं यही प्रमुक हैं तो आप अगर हमारी बेंती नहीं मान रहे तो हम आपको अब हुकम करेंगे कि आप जाओ यहां से तो गुरू साब मजबूर हो जाते हैं क्योंकि उन्होंने अथारिटी दी है इनको तो जब उनको वो हुकम करते हैं कि आपको यहां से जाना ही पड़ेगा तो वो उनका हुकम कबूल कर लेते हैं ये एक बहुत इंपॉर्टन्ट समा था सिक पंथ में जब जो गुरू की अथारिटी थी वो पंथ पूरे पंथ को सौंप दी गई और ये भी कोई नई बात नहीं थी क्योंकि जब ये पंज प्यारे जब हुकम औरिजनल पंच प्यारे नहीं थे वहाँ पर जो रेप्रेसेंट कर रहे थे जब हुकम कर रहे थे गुरू साब को ये बिल्कुल वही बात हो रही थी जब रावी के किनारे गुरू नानक साब ने भाई लेना के आगे माथा टिका था कोई फरक नहीं था इसमें इस टाइम पे जो गुरू का जो वर्डली पावर था वो खाल साब पंथ को सौंपा गया तो गुरू साब चले गए वहाँ से साथ में उनके एक दो सिक्त से सिर्फ एक सिक्त को गुरू साब की पोशाक पहना दी गई ताके मुगल फॉज को लगे कि गुरू साब वहीं पे है लड़ाई चलती रही फाइनली जो होना था वो होके रहा और सब सिक्ख मारे गए तो मुगल जर्नेल बहुत खुश थे कि हमने गुरू साब को मार दिया कदर भी बहुत करते थे क्योंकि बहुत बड़ी लड़ाई हुई थी और उने देखा था कि कैसे सब लड़ रहे हैं पर जब जाके देखा तो पता लगा कि गुरू गोबिन सिंग तो निकल गया है यहां से कोई और है तो गुरू गोबिन सिंग भटकते रहे अकेले माची वाड़ा एक जगा है वहाँ पर बहुत घने जंगल है तो वहाँ पर कहते हैं कि भटकते हुए यह का है माची वाड़ा पाकिस्तान में पंजाब में पढ़ता है इंडियन पंजाब में पढ़ता है माची वाड़ों के जंगलों में गुरू साब भटक रहे थे अकेले पैरों में छाले थे कुछ ना घोड़ा था कुछ साथ में नहीं था तो कहते हैं कि ये शबद जो दसम गरंत में दर्ज है कहते हैं कि गुरू साब ने वहाँ पे उचा रहा और आप चाहते हो तो मैं आपको एक गाह के सुना लेता हूँ शूर साब मितर प्यारे नू हाल मुरी दांदा कैना मितर प्यारे नू हाल मुरी दांदा कैना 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 तुद बिन रोगर जाईयां दा ओडण तुद बिन रोगर जायादा ओडैन नाग निवासादे रैना सूल सुराही खंजर प्याला बिंग कसा यादा सैना यारणे दा सानू सत्थर चंगा भट खेड़े आदा रैना भट खेड़े आदा रैना हाल मुरी दान्दा कैना मितर प्यार नू हाल मुरी दान्दा कैना अब मैं आपको समझा देता हूँ मेरे प्यारे मितर अभी विवाई ग्रू को इसमबोधन कर रहे हैं कि देखो आपके मुरीद का क्या हाल हुआ कि देखिए राज्ट हार्ट में जो रहते थे दर्बार उनका था सब कुछ उनका था अकेले जंगल में भटक रहे हैं छोटे दो बच्चे गाइब हो गए है बड़े दो बच्चे मारे गए और उत्तरा ही गम उनको अपने सिखों के शहीद होने का है तो यहाँ पर कुछ एक्जैम्पल्स देके कहते हैं कि अगर तू मेरे से विछड़ा है तो जो रजाई है जिसको कहते हैं उससे मुझे कोई किसी किसम का अराम नहीं मिलता तुझ बिन रोग रजाईयां दा ओर्डन कि यह रजाई तो मेरे लिए रोग बन गई है और यह जो घर है यह मुझे साप जैसे डस्ता है कि मेरा सब कुछ खो गया है लेकिन मुझे तकलीफ उस विछोड़े की नहीं है मुझे तकलीफ तेरे से जो विछोड़ा है उसकी तकलीफ है यह बियान कर रहे है सूर सुराही खंजर पयाला बिंग कसाईयां दा सैना जो कमफर्ट की चीजे होती है सुराही काप के भी यह मेरे लिए एक खंजर की तरह है कोई मुझे इससे सुक नहीं मिलता जो कसाई का जो हत्यार होता है ऐसे मलूम होता है कि वो मुझे पढ़ रहा है end में कहते है यार अरेदा सनु सत्थर चंगा भट खेड़े यांदा रहना कि मेरे यार का सत्थर होता है जो पैलिट जिस पे किसी मुर्दे को रखा जाता है कि तेरा तो वो भी मेरे लिए अच्छा है जो ये दुनिया की खुशी है न ये तो मुझे बट्टी होती है न एट जिसमें पकती है दुनिया की खुशी या तो वैसे मुझा को लगती है तो ये बियान करते हैं गुरू साब अपनी हालत उस टाइम पे और भटकते भटकते फिर निकल जाते हैं वहाँ से लंबी कहानी है छोटा वर्जन आपको मैं सुनाता हूँ फाइनली उनके सिख उनके पास आ जाते हैं और वो पहुँच जाते हैं दमदमा साहब साबू की तलवंडी और वहाँ पे फिर वो री ग्रूप करना शुरू करते हैं अपने सिख दुबारा से कठे करते हैं दमदमा साहब सिखों का एक नॉलिज का बहुत बड़ा सेंटर बन जाता है उसको गुरू की काशी भी कहा जाता है और वहाँ पे बहुत सारे कवी भी आ जाते हैं बहुत सारे लेख भी लिखे जाते हैं कहते हैं कि जो गुरू साब के दरबार की पूरी आउटपुट थी न विद्या सागर गरंथ उसको कहते थे पता नहीं कितने क्विंटल उसका वजन था जब सिख भाग रहे थे अननपुर साहिब से तो ये सारी लिटरी आउटपुट सरसा नदी में बैगी खतम हो गई सारी अच्छा गुरु गुरान साहब भी नहीं था तो कहते हैं कि वहाँ पे गुरु साहब ने गुरु गुरान साहब डिक्टेट किया दुबारा और लिखने वाले थे भाई मनी सिंग सो गुरु गुरान साहब में तो गुरु अरजन साहब तब की बानी थी सो वहाँ पे गुरु साहब ने गुरु गोबिन सिंग जी ने अपने पिता गुरु तेग बहादर की बानी भी गुरु गुरंट साहब में दर्जबक की और जो मौडरन गुरु गुरंट साहब का फॉर्म है वो दमदमा साहब पे तियार किया गया माची बाड़े से निकलने के बाद गुरु साहब को एक और खबर मिली छोटे बच्चे गाइब थे उनके बारे में कुछ नहीं पता था खबर आई कि गुरु साहब का जो घर का बावर्ची था उसका नाम गंगू था तो गंगू माता गुजरी और दो छोटे शाहब जादे उनको लेकर भाग निकला जब सरसा नदी के किनारे पे जब हमला हुआ गंगू की नियत खराब होगी उसको पता लगा कि वजीर खान ने बहुत बड़ा इनाम जारी किया है कि कोई गुरु साहब के परवार को लेके आए तो उसने जाके माता गुजरी और दो छोटे साहबजादों को वजीर खान के हवाले कर दिया सो वजीर खान ने इन छोटे बच्चों को अपनी अदालत में बुलाया और कहा कि ये बहुत बड़े बागी गुरु गोगन सिंग के बेटे हैं इनके उपर एक किसम का मुकदमा चलाया जाएगा काजी सारे वहां पे मौजूद थे जो वजीर खान के नीचे जो सुबेदार थे सारे वो मौजूद थे शेर मौमद खान मलेर कोटला का नवाब जिसके भाई को गुरु गोगन सिंग जी ने युद में मारा था दिवान सुच्चा नंद जो मिनिस्टर था वजीर खान का और सारे उम्रा बड़े बड़े लोग सब अदालत में मौजूर थे तो वही अल्ला यार खान जोगी जी ने एक और मरसिया लिखा है जिसका नाम है गंजे शहीदा उसमें से मैं आपको एक दो पैरग्राफ सुनाता हूँ जो उनकी पेशी हो रही थी छोटे बच्चों की तो वहां पे क्या हुआ थी प्यारी सूरतों से सुजात बरस रही ननही सी सूरतों से थी जुर्णत बरस रही रुख पर नवाब के थी भी शकावत बरस रही राजों के मुख पे साफ थी लाहनत बरस रही बच्चों का रुआब गया हर एक मुशीर पर लर्जा से पढ़ गया था अमीरों वजीर पर सो बच्चे बड़े रुब के साथ खड़े थे और जो वजीर सारे खड़े थे उनको थोड़ी शरमानी शुरू हुई नाजम की बात पर रुकने लगी जुबां खुद को संभाल करके कहने लगा जी हाँ खावा हु मौत या तुम्हें चाहिए अमन बतलाओ साफ अब ये आली खान दान इस दम करो अगर कबूल शाह के दीन को फिर असमान बना दू तुम्हारी जमीन को तो इन बच्चों को कहता है कि देखो फैसला तुमाठा सा हार्ट बढूआया भी हो ए क्योंकि बच्चों के रोग को देख के सारे थवड़ा साफ लड़कडा गएं दर्बारी تو ये भी थोड़ा सा ऐसे ही हो रहा है लेकिन उनको बुलाया है अदालत में तो कुछ तो कहना पड़ेगा तो कहता है कि देखो फैसला थम्हारे हाथ में है हमारे शाह का जो धरम है मतलो हमारे राजय का धरम इसलाम कبूल कर लो तो मैं तुमारी जमीन को अस्मान बना दूँगा जो तुम चाहते हो मैं तुमको दे दूँगा जवाब क्या देते हैं बच्चे सत्गुर के लाडलो ने दिया रोब से जवाब आती नहीं शर्म है जरा तुझे ओ नवाब दुनिया के पीछे क्यों करता है दीन को खराब किस जगा लिखा है जल्म दिखा तो हमें किताब तालीम जोर की कुरान में नहीं खूबी तुमारे शाह के इमान में नहीं दिलेरी के साथ कहते हैं कि दिखा हम को कहां पे लिखा है कुरान में कि जोर जबरस्ती करके किसके किसी का दीन तुम बदल सकते हो, तुम तो अपने मजब की बेज़ती कर रहे हो, सनाटा चा गया, सब परेशान, वजीर खान शेर मुहमद खान को बोलता है, शेर मुहमद खान बदले का टाइम आ गया, इनके पिता ने तुम्हारे भाई को मारा है, बदला हम इन से लेते हैं, शेर मुहमद खान बहुत अलग किसम का आदमी था, कहता है नवाब साब ये क्या बात हुई, वो भी जोदा थे, मेरे भाई भी जोदा था, वो लड़ाई में मारा गया, बदला हमने लेना है तो हम गुरु गोबिन सिंग जी के से लेंगे, ये मसूम बच्चों का क्या कसूर है, थोड़ा सा फिर से लटकडा गया वजीर खान, फिर दिवान सुच्चानंद बोला, कहता, वजीर खान साथ, आपको तो पता ही है, कि साप के बच्चों को पुचल देना चाहिए, क्योंकि कल वो बड़े होके साप बनेंगे, आप कोई डसेंगे, इनको छोड़ो मत, तो वजीर खान ने फैसला सुनाया, कि ये बागी गुरू के बच्चे हैं, ये इसलाम कबूल नहीं कर रहे, तो इनको जिन्दा दिवार के अंदर चिना दिया जाएगा, तो सरंद में, छे साल और नौ साल के छोटे साहिबजादों को दिवार में चिना के मार दिया, अब आपको एक बहुत दिल्चस्प बात में बताता हूँ, शेर महमद खान उस दिन जल्म के खिलाफ बोला, धाई सो साल बीट गए, पार्टिशन का टाइम है, पंजाब में आग लगी है, सब जानवर बन गए हिंदू, सिक, मुसल्मान एक से, क्या उन्होंने एक दूसरे के साथ किया, हम सब जानते हैं, कोई दूराने की जरूरत नहीं है, मलेर कोटला पंजाब में एक शहर है, जिसकी अबादी सारी मुसल्मान है, मलेर कोटला के चारो तरफ हिंदू और सिक, जिनका खून खौल रहा है, क्योंकि सब को पता है क्या हो रहा है, मलेर कोटला के एक मुसल्मान का बाल नहीं बांका होता वो इसलिए कि ठाइसो साल पहले शेर मुहमद खान जुम के खिलाफ बोला था उसको हम कहते हैं शेर मुहमद खान दे हादा नारा उसने हाए कहा उस टाइम पे कि ये बच्चों को नहीं मारना तो देखो उसके एक इस काम की बदौलत सारी मलेर कोटला की पॉप्यूलेशन पार्टिशन के टाइम पे बिलकुल बची रही कुछ नहीं हुआ उनको सो कैसे हिस्ट्री का असर जा के किस तरीकों के साथ अपने आपको मैनिफेस्ट करता है हम अंदाजा नहीं लगा सकते लेकिन शेर मुहमद की एक ये बात धाई सौ साल तक सिखों के दिमाग में रही और आज तक भी है और अंगजेब को फिर गुरू साब ने एक खत लिखा जिसका नाम है जफर नामा लेटर ओफ विक्टरी तो गुरू साब की विक्टरी तो कोई नहीं हुई थी सारा परवार नश्ट हो गया था सिख मारे गए थे लेकिन उन्होंने जफर नामा लिखा और अंगजेब को कि विजई मैं ही हूँ तू नहीं है तूने कुरान पे जूटी कसमे खाई तूने इतनी बड़ी फौज भेज के थोड़े से योदों के साथ मकाबला किया क्या कर लिया तूने फिर उन्होंने अपने पंच प्यारों में से एक को भेजा कि दक्कन में जाओ और ये चिठी औरंगजेब को दे के आओ इस से पहले के चिठी औरंगजेब के पास पहुँचती कहते हैं कि औरंगजेब को थोड़ा सा एसास हो गया था तब तक कि उसने बहुत गलत काम किया है लेकिन उसकी डेथ होगी और कोई गुरू साब और अरंगजेब की दोबारा से मीटिंग नहीं हुई औरंगजेब के मड़ने के बाद वही बात शुरू होगी उसके बेटों में लड़ाई शुरू होगी सो मुआजम जो उनका बेटा था उसने गुरू साब से मदद मांगी गुरू साब से जिसका इसके परिवार को उसके पता ने नश्ट किया था गुरु साहब को देखो उनको लगा कि मुआजम ही असली हाकिम होना चाहिए तो उन्होंने अपने सिक बेजे जजाओ में बहुत बड़ी लड़ाई हुई मुआजम और उसके भाईयों के बीच में जिसमें मुआजम विजई हुआ और फिर वो बादशा बहादरशा बना तो बहुत उसने गुरु साहब का सतकार किया आगरे में उनको बुलाया और बहुत रिस्पेक्ट दी और फिर बहादरशा ने दकन जाना था और उसने गुरु साहब को रिक्वेस्ट किया कि आप भी मेरे साथ चलो तो क्योंके गुरु के सिख बहुत साउथ में भी थे गुरुनानक साहब वहाँ भी गए थे तो गुरु साहब कहने लगे मैं भी चलूँगा साथ में तो वो अपनी फौज लेके दकन की तरफ गए और वहाँ जाके उन्होंने नांदेड एक जगा है वहाँ पे उन्होंने बहादर शाह जफर और गुरु गोबिन सिंग जी में आपस में समझाओता हो गया है तो पता नहीं क्या बदला लेंगे गुरु गोबिन सिंग मेरे से तो उसने दो पठान भेजे नंदेड तो दो पठान गए वहाँ पे और गुरु के दरबार में तो सब के लिए खुला था, मुसल्मान भी थे, वहाँ पे, हिंदू भी थे, सिख भी सब थे, तो पठान भी आ गए वहाँ पे, और एक रात जब पहरा कम था, उन्होंने जाके गुरू साब पे वार कर दिया, तो गुरू साब ने एक को तो वहीं पे मार दिया, और दूसरों को सिखों ने पकड़ क मार दिया, और गुरू साब को चोटे बहुत आई, तो जब उनको एसास हुआ, कि मेरे जाने का वक्त आ रहा है, तो आसपास सिख बहुत परिशान, क्योंकि पिछले कई गुरूं में जो गुरू करार किये गए थे, वो गुरू साब बान के परवारों में से ही थे, पर कौन बनेगा अगला गुरू? क्योंकि गुरू, तेखिए, अब हम को 400-300 साल हो गए हैं, हम इमेजन नहीं कर सकते कि उस टाइम पे जब एक जीता जागता गुरू सिखों के बीच में था, तो कितना गुरू से उनको सपोर्ट भी मिलती थी, उत्षा भी मिलता था, गाइड तो बहुत परिशान सब, तो कहते हैं कि गुरू साब ने सब सिखों को अपने पास बुलाया, और भाई नंदलाल गोया ने डॉक्यमेंट किया है अपनी राइटिंग्स में के उस टाइम पे क्या हुआ, तो गुरू साब कहते हैं, जो प्रब को मिल बोच है, खोज शबद में ले, तो कहते हैं कि अकाल पुरक वाई गुरू की आग्या हुई, तो ये पंथ चला, अब मैं सब सिखों को हुकम देता हूँ, कि आज के बाद तुम्हारा गुरू गुरंथ, गुरू गुरंथ जी माने, वो प्रगट गुरा की तो तुम ये मानो के गुरू गुरंथ साहिब में गुरू साहिबान की दे प्रगट है, और जो मुझे मिलना चाहता है, मुझे शबद में ढून ले, तो बता दिया उनको कि अब गाइडन्स आपको गुरू गुरंथ साहिब से मिलेगी, पर वो काफी नहीं था, वो कि तलवारें तो दो थी ना, एक मीरी की तलवार थी, एक पीरी की तलवार थी, अब मीरी की तलवार का क्या होगा, फिर गुरू साहब बोलते हैं, तीन रूप है मोहे को, सुनो नंदलाल चित लाए, निर्गुन सर्गुन गुर्सबद हैं, कहे तोहे समझाए, तो नंदला मैं तुमको कहता हूँ कि मेरे तीन रूप है एक तो मेरा रूप है निर्गुण जिसका कोई ए्टिब्यूट नहीं है दूसरा है सरगुण जो इस दुनिया में है मैं। और जो तीसरा है वो है शबद ये मेरे तीन रूप है। एक रूप तह गुनते परे, नेता नेत जबी निगम उचरे, घट घट वयापक अंतर जामी, पूर रहे हो, जीओं जल घट पानी, वो जो निर्गुन सुरूप है, वो सब जगा है, जैसे पानी, हवा दुनिया में वस्तिय वैसे ही वो निर्गुन सुरूप है, वो तो सब गुर्धरसन की चाहे दरसन करे ग्रन्त जे आहे जो सिख गुरू के दर्शन करने चाहता है गुरू गुरंत के दर्शन कर ले फिर अखीर में कहते हैं तीसर रूप सिख है मोर गुर्बानी रत जाहे नास भोर सो जो मेरा आखरी रूप है ये मेरे गुर्सिख है अब याद रहे कि उन्होंने जो अपनी अथॉरिटी थी वो तो अल्रड़ी बख्ष दी थी सिखों को यहाँ पे उन्होंने मोहर लगा दी सो उस दिन के बाद सिख पंथ की अगवाही एक स्पिरिच्वल तोर पे गुरू गरंद साहिब करता है और दुनियावी थोर तर पूरा सिख पंथ करता है यह कैसे करता है? इंसिटूशन है जैसे पंजप्यारे की इंसिटूशन यह कोई पुइम कोई कहँएगा कि कौन से पंजप्यारे है और किसको पंजप्यारे बनना चाहिए कोई भी अम्रिधारी सिख औ Culture वो पांच प्यारा का फंक्शन निभा सकता है तो ये ट्रिडिशन बन गई है सिखों में कि जब फैसले लेने होते हैं तो इस इंसिटूशन को हमेशा किन्वीन किया जाता है और उसमें फैसले लिये जाते हैं सिख एंपाय के शुरवाद भी इसी इंसिटूशन से थी ती रजीत सिंग के टाइम पर खतम होगी तो एक दूसरी इंसिटूशन इस से निकली उसको कहते थे सर्बत खालसा सो सर्बत खालसा क्या होता था कि अकाल तख़त जहां पर जिसको गुरु हर्गोबन ने स्थापत किया था और जहां पर उनका दर्बार लगता था अकाल तख़त पे सिखों का एक आठ होता था दूर दूर से सिखाते थे और वहाँ पे डिबेड होती थी खुले डिबेड होती थी और डिबेड के बाद जब पूरे एसेmbलिज का एक मत जब बन जाता था उसको गुरमता कहते थे और वो गुरू का हुकम की तरह माना जाता था सो जब रजीत सिंग के टाइम पे अफगानों का हमला होता था तो उनसे पहली बार मकाबला करने के फैसले ऐसे सर्वत खालसाओं में ही लिए गए तो ये सर्वत खालसा की इंस्टिउशन भी इसी परंपरा में से निकली है और उस टाइम से गुरू साब देखिए सिखों में ना सिखों का जो कैरेक्टर है उसका एक ये भी ऐस्पेक्ट है कि हर सिख अपने आपको किसी से नीचा नहीं समझता तो सिखों के अंदर एक राजा होना नामुम्किन था वो कैसे रंजीत सिंग बन गया वो किसी और टाइम बात करेंगे लेकिन जिसको हम अग्रेजी में कहेंगे एक रिपबलिकन स्पिरिट सिखों में भर दी थी गुरू साहब ने कि आप मेंसे कोई भी किसी से कम नहीं है आप सब बराबर हो तो ये जो बराबरी का एसास है ये सिखों में आज तक बिलकुल काइम है और ये उनको गुरू साहब ने ही दिया है सो जब गुरू साहब के जाने का समय आया तो ऐसा मसूस होता था कि जो गुरू नानक साहब का एक मिशन था जो उन्होंने शुरू किया था बहुत छोटी उमर में जब उन्होंने जात भेद से बगावत करनी शुरू की थी वो मिशन कुरू साहब ने कुरू गोबिन सिंग जी ने मुकमल किया जैसे के हमने पहले भी इसके बारे में बात की है जोत वही थी और इतने सौ सालों के अरसे में जो चीज एक ख्याल एक आइडिया से शुरू हुई थी और अगर सिखों का कोई एक चिन है वोः सिखों की करपान पांच ककारों मेंसे करपान की चच्चा भी ज्यादा होती है for obvious reasons पर ये बात हम कभी नहीं भूल सकते कि जो सिखों की किर्पान भी है न उसमें और गुरुनानक साहब की चीख में कोई फरक नहीं है ये किर्पान उस चीख का ही प्रतीक है और ये किर्पान बिलकुल वही बात दुराती है कि जैसे गुरुनानक साहब ने बाबर के जल्म को परदाश नहीं किया वैसे ही ये किर्पान आपको कहती है कि दुनिया में तुमको जब भी ये जल्म नजर आता है नहीं सामना करना है तो ये है सिख गुरु साहबान की कहानी सर थैंक यू बहुत कम पॉड़कर्स होते हैest मैं बिल्कुल बात नहीं करता हैं ये नमें से एक पॉड़कर्स था मज़ा आगया आज ये आक्टिली ट्रिलिजी है इसके बाद भी एक कहानी है नहीं उससे पहले एक और कहानी है सिख एफिंपायर चौथी कहानी है तो मैं आपको और आपके दर्शकों को भी बता देता हूँ, यह जो मैंने आपके साथ बुक शेयर की, जो मैं आपको आज एपिजोड के बीच में गिफ्ट कर रहा हूँ, यह एक सीरीज का पार्ट है, पहला पार्ट गुरु साहिबान के काल को कवर करता है, जो हमने किया है, इसका सेकंड पार्ट आ रहा है इस साल, और यह कवर करेगा गुरु साहिब के जाने का टाइम 1708 से लेके 1780 तक जब महरजा रंजीत सिंग का जनम हुआ, जो यह हिंदुस्तान के इतिहास में एक ऐसा समा है, जो के बहुत दिल्चस्प भी है, और इसके बारे में बहुत लो मुगल हकूमत और अंगजेब के टाइम तक बहुत मजबूत थी, बहादर शाह के टाइम पे थोड़ी सी कमजोर होनी शुरू हुई, और बहादर शाह के टाइम के बाद लगातार कमजोर होती गई, 1739 में परशिया के बादशा नादर शाह ने हिंदुस्तान पे हमला किया, और उस टाइम पे मुगल तक्त पे बैटा था मुहमद शाह रंगीले, तो मुहमद शाह रंगीले का नाम ही ऐसा था, मुहमद शाह को मौसीकी का बहुत शौंक था, कविता का बहुत शौंक था, नाच का बहुत शौंक था, लेकिन वो जोधा नहीं थे, तो नादर शाह ने आके मुगल हकूमत की कमर तोड़ दी बिलकुल तभी तखते तौस और बहुत कुछ दिली से वो लेके गया बहुत लंबे लंबे description लिखे हैं कि वो क्या-क्या दिली से लेके गया था तो मुगल ताकत तकरीबन उस टाइम पे नश्ट होगी वापस गया नादर शाह और वापस जाके उसको उसके कुछ सबॉर्डिनेट्स ने असेंसिनेट कर दिया और उसके दौरान उसका एक जर्नायल था एहमद शाह अबदाली वो बहुत सारा हिंदुस्तान से लूटा खजाना लेके अफगानिस्तान चला गया और वहां पे वहां का राजा बन गया अभ्द शाह दौरानी उसने टाइटल लिया अगले आने वाले सदियों में मुगल हकूमत कमजोर हो रही है अफगान हकूमत टाकतवर हो रही है नौ बार अभ्द अभ्दाली ने हिंदुस्तान पे हमला किया अच्छा हमलावार आते कहां से थे पंजाब से क्योंके अफगानिस्तान फिर उसके बाद पंजाब शुरू हो जाता था तो नौ बार पंजाब में जब हमले हुए अफगानियों का सामना करने वाला कोई था नहीं क्योंके जो मुगल सुबेदार थे बहुत तकड़े सुबेदार थे जखरिया खान था नहीं मकाबला कर पाए तो उस टाइम पे जब एमर शाबदाली अपना लुटा हुआ समान और कैदी लेके वापस जाता था सिर्फ सिख थे जो आके हमला करते थे उसको हरास करते थे उसके कैदीों को छुड़वाके घर लेके जाते थे तो ये जो चालिस पचास साल का टाइम था इसमें पंजाब में किसी की अथारिटी नहीं थी बाद में हमद शाब दाली आया उसने रिश्टा भी कर लिया अपने बेटे का मुगलों के खांदान में तो पंजाब उसको दे दिया गया पंजाब का सुबा उसको दे दिया गया लेकिन उसका यहां पे राज करने में कोई इंटरेस नहीं था पंजाब में केऊस हो गया उस केऊस में सिखों ने अपनी ताकत इसर्ट करनी शुरू की और ये एक ना कौतक लगता है मिरिकल लगता है हम थोड़ा सा गौर करें सिख कौन थे और कहां से आये थे आप जो जात पात को एक पिरमिड की तौर पे इमाजन कर लीजिए पिरमिड के सबसे उपर बैठे हैं ब्रामिन उनके नीचे बैठे हैं खत्री और फिर उसके बाद दूसरे वर गाते है गुर्णानक साहब का पंथ वो था जो इस पिरमिड को नश्ट करना चाहता था क्योंकि वो कहता था कि सब बराबर हैं तो आप इमाजन करो कि ज्यादा सिख कहां से आए होंगे उस पिरमिड में नीचे से ठीक है ना उपर वालों को तो कोई इंसेंटिव नहीं था तो ये वो लोग थे जिनको सैंक्डे सालों से दबाया गया था जिनके हाथ में कभी हत्यार नहीं थे जिनमें कोई जोदे नहीं थे ये वो लोग थे जब गुरू साब गए तो उनकी हालत और भी खराब होगी क्योंकि एक गुरू थे जिनसे उनको इंस्पिरेशन मिलती थी वो भी अब नहीं रहे तो कैसे इन लोगों ने जो समाज के सबसे नीचले वर्गों से आए थे कैसे इन्हों ने जाके 80 साल बाद एक बहुत बड़ा राज इस्थापित किया ये उसकी कहानी है सो रंजीत सिंग के बारे में हम सब बात करते हैं लेकिन हम उस टाइम के बारे में नहीं बन सकता था सो ये वो मिसिंग येर्स की कहानी है जब मुगल अमपायर गिर रहा था अफगान अमपायर चड़ रहा था पंजाब में बिलकुल बेचैनी चाही हुई थी कोई अथारिटी नहीं थी तब सिखों ने आके कैसे अपने आपको इस्टैब्रिश किया ये उसकी कहानी है और इसमें इंटरेक्शन मराठों के साथ भी है क्योंकि मराठाज पंजाब तक आते थे क्योंकि दिल्ली दर्वार को वही प्रॉप अप कर रहे थे उस टाइम पे ये कहानी अंग्रेजों की भी है क्योंकि अंग्रेजों ने उस टाइम से बंगाल से वेस्ट वर्ड जाना शुरू कर दिया था सो ये सारी जो पुलिटिकल एंटिटीज जिनका इंटरेस था पंजाब में ये सब उनकी कहानी है सो ये next part ये है सब्सक्राइब से थैंक यू मज़ा गया आपके साथ मुझे भी बहुत अच्छा लगा इम इम ग्लाइब सब्सक्राइब सब्सक्राइब ये बाते और भी ज्यादा लोगों तक फैल रही है इंक सिर्फ पंजाब में लोगों को सिख history और सिख origins के बारे में इतने गहराई से पता पर जबन मेरे मानना है कि भारत के पूरी population में उल्याजी को ले कर बहुत जाद़ क्यूरियोसिटी पंजाब की history और गोले कर बहुत जाद़ क्यूरियॉसिटी है अगली बार सिख एंपायर से पहले जो फेस था उसे ब्रेकडाउन करेंगे सिखी की कहानी कंटिन्यू करेंगे हर साल ना हमें ऐसे पांच या छे लोग मिल जाते हैं जिनके अंदर इतने सारे पॉडकास भरे हुए होते हैं जिनकी रिसर्च इतनी ज्यादा डीप होती है तो जब भी मैंनका नाम हमारे स्केडूल पर पढ़ता हुए यह एक्साइटमेंट फील होती थी I'm looking forward to recording with Saprit Paji again Lots more to come from him, lots more to come from TRS Support करते रहो हमारे देश की असली हिस्ट्री है हमारे कल्चर्स की असली हिस्ट्री लोगों को अब जानने का मौका मिल रहा है पॉडकास्टिंग के थ्रू, OTT प्लाटफोर्म्स के थ्रू मौडर्न फिल्म्स के थ्रू But I'm sure this is just the beginning of the history renaissance Support करते जाहिए बहुत सारे तगडे TRS episodes आने बाकी है मौकास्टिंग मौकास्टिंग